हेलो डियर स्टूडेंट, जय हिंद, जय राजधानी। मैं doctor Ramesh Yadav, Rajdhani education group Pachkodia Jobnet Jaipur से स्वागत करता हूं आप सभी का दुनिया के बेहतरीन वाले क्लास में। और आज भाई कई बच्चों का ख्वाब था, कई बच्चों की जिद थी, कई बच्चों का ना ये था कि हमें कभी इंस्टीट्यूट पढ़ने, वो भी राजधानी में पढ़ने। तो भाई आखिरकार उनका जो है ना आज वो सपना पूरा होने वाला है। मैं टेक्निकल टीम से चाहूंगा एक बार रिफ्रेश मार दे भाई। तो सभी का वेलकम है भाई, सभी को, सभी का स्वागत है। वेरी गुड इवनिंग सभी को। और आज हम लोग इंस्टीट्यूट पढ़ने वाले हैं। हिंदुस्तान में कौन कौन से एग्रीकल्चर के इंस्टीट्यूट है, उनको सल्यूट करने वाले, उनको ना याद करने वाले, क्योंकि अक्सर हर एग्जाम में ना एक आधा एक आधा क्वेश्चन आ ही जाता है। तो सभी का वेलकम है, सभी को वेरी गुड इवनिंग, सभी को नमस्कार, सभी को सत श्री अकाल है, सभी का सब्बा खैर है, सभी को वाहे गुरु दी फतेह, जय Rajdhani। Welcome to all of you with very good evening. तो लेट्स स्टार्ट। और सबसे पहला इंस्टीट्यूट आप जानते हैं कौन आता है हमेशा? पहला इंस्टीट्यूट भैया कौन सा आता है सबको पता है, पूरे हिंदुस्तान का सबसे बड़ा जो इंस्टीट्यूट है भाई, स्वागत है अंकित जी का, स्वागत है, थैंक यू. हिंदुस्तान का सबसे बड़ा इंस्टीट्यूट जो पूरे सिस्टम को चलाता है, और मैं तो फक्र करता हूं, मुझे अफसोस भी है, अब मुझे बाद में पता लगा, अदरवाइज तो शायद मैं हो सकता था किसी एग्जाम का फार्म भरता और ICAR में कहीं ना कहीं कोई ना कोई साइंटिस्ट की पोस्ट पे जाता, क्योंकि अगर मुझे कोई कहे ना कि दुनिया में सबसे बढ़िया जगह अगर कहीं नौकरी है जहां पे आदमी के ना इमेज है, इज्जत है, सपने पूरे होते हैं, तो वो है ICAR। तो वेलकम कीजिए सबसे पहले दोनों हाथों से तालियां बजाते हुए ICAR। This is the ICAR, Indian Council of Agriculture Research, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद। Welcome to all of you. ICAR, write down ICAR, Indian Council of Agriculture Research. I for Indian, I for Indian, C for council. I will show you the full name of ICAR. तो दैट्स ICAR, पूरे हिंदुस्तान को चलाने वाला, एग्रीकल्चर को चलाने वाला, पूरे हिंदुस्तान के इंस्टीट्यूट्स को चलाने वाला, पूरे हिंदुस्तान की एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज को फंडिंग करने वाला, और वो है ICAR। जिंदगी में कभी कुछ बनने का सपना हो ना तो आईएएस बनना, आईएएस नहीं बन पाओ, आरएएस नहीं बन पाओ तो फिर ICAR में साइंटिस्ट बनना बेटा। इतना बड़ा इंस्टीट्यूट, इतने इतने डिपार्टमेंट्स, इतने इंस्टीट्यूट्स इसके, तो ये सबसे बड़ा इंस्टीट्यूट है हिंदुस्तान का, Indian Council of Agriculture Research. I will show you the full name, और दिस इज, मैं सल्यूट करूंगा, प्रणाम करूंगा। एग्रीकल्चर का तीर्थ है, एग्रीकल्चर का भैया तीर्थ है Indian Council of Agriculture Research. चलिए इनका नाम पूरा का पूरा नोट कर ले आप, Indian Council of Agriculture Research, without Mistake in spelling, write down in perfect way. Indian Council of Agriculture Research, New Delhi, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद। भाई काउंसिल जो हो जाएगा वो परिषद हो जाएगा, तो भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद, हिंदी विच भी लिखना है। और यह एस्टेब्लिशमेंट भी आ गया है 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस। Thank you. हिंदी में भी लिख लेना है भारतीय, हिंदी, हिंदी भाई इसको मैं लिखूंगा, बाकी किसी को लिखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये तो ड्रीम होता है ना, हर बच्चे का ड्रीम होता है कभी मैं, है ना, इसके इंस्टीट्यूट्स में जाऊं। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद, भाई न्यू दिल्ली में, स्पेलिंग वगैरह की मिस्टेक भी ना हो। और इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस। ये हिंदुस्तान की एग्रीकल्चर का रिवोल्यूशनरी ईयर था बेटा, ये क्रांति, क्रांतिकारी साल था 1929। तो Indian Council of Agriculture Research, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद, न्यू दिल्ली में है, एस्टेब्लिश्ड 1929। और ये पूरे सिस्टम को चलाता है, इसके बारे में हम और भी डिटेल बात कर ले थोड़ा सा। एक तो इसके पहले महानिदेशक के बारे में जरूर मैं आपसे बात करना चाहूंगा। फर्स्ट डीजी, इसके प्रथम महानिदेशक, भाई इनको इंग्लिश में बोलते हैं directorate general, directorate general, short में कहते हैं डीजी, डीजी। तो ये डॉक्टर बीपी पाल थे बेटा, डॉक्टर बीपी पाल थे, first DG of ICAR, doctor BP Pal. बहुत बड़े रोज साइंटिस्ट थे डॉक्टर बीपी पाल साहब, और ये फर्स्ट डीजी थे ICAR के, हिंदुस्तान की सबसे बड़ी इंस्टीट्यूट के first DG doctor BP Pal. आज की बात करें हम, वर्तमान की बात करें, भाई लिखना है first DG of ICAR, first directorate general of ICAR doctor BP Pal, right है। उसके बाद में अभी की बात कर लेते हैं, वर्तमान में कौन है, तो त्रिलोचन मोहापात्रा या महापात्रा उनका नाम है, वर्तमान डीजी, अभी प्रेजेंट डीजी है, उनका नाम है त्रिलोचन महापात्रा या महोपात्रा, ऐसे भी लिख सकते हैं आप। तो Indian Council of Agriculture Research established in 16 July 1929 and वर्तमान डीजी अभी वर्तमान में भैया इसके, ये मैं कह रहा हूं एक इंसान का सपना हो सकता है, दुनिया में कोई मेडिकल वेडिकल कुछ नहीं टिकता इसके सामने। इनकी जो सर्विसेज होती है दुनिया की बेहतरीन सर्विसेज होती है। <coughs> और भाई अंकित जी का कमेंट आ रहा है, ये बायोलॉजी, ये बायोटेक्नोलॉजी के भी स्पेशलिस्ट है, राइट। अभी वर्तमान वाले जो है ना, ये बायोटेक्नोलॉजी के स्पेशलिस्ट है।
बायोटेक्नोलॉजी एक्सपर्ट है भाई, ये भी नोट कर लियो। तो मुझे लग रहा है यहां तक के क्वेश्चन सारे आप कर चुके हैं। अभी थोड़ा सा इनके अध्यक्ष के बारे में बात कर लेते हैं। हु इज द प्रेसिडेंट? तो जो भी हिंदुस्तान का एग्रीकल्चरल मिनिस्टर होते हैं, हिंदुस्तान के जो भी कृषि मंत्री होते हैं, वो इसके प्रेसिडेंट होते हैं, अध्यक्ष होते हैं। तो प्रेसिडेंट या अध्यक्ष होता कौन है? वो होते हैं जो हिंदुस्तान के कृषि मंत्री होते हैं। तो कृषि मंत्री भारत सरकार जो भी होते हैं वो इसके प्रेसिडेंट होते हैं, अध्यक्ष होते हैं। ऑटोमेटिकली ऑटोमेटिकली वो पोस्ट उसी, मतलब जो भी इस समय भाई राधा मोहन सिंह जी वाला पुराना हो गया बेटा, इस समय है tell me who is the agriculture minister of India, अभी इस समय कौन है? सबसे पहले जवाब किसका आता है? उसके बाद में जब तक मैं बात कर रहा हूं तब तक आप जवाब दें। उसके बाद है वाइस प्रेसिडेंट, उपाध्यक्ष। उपाध्यक्ष जो होता है वो भारत का state agriculture minister, central, yes Narendra Singh Tomar. यहां पर आप अध्यक्ष लिखेंगे नरेंद्र सिंह तोमर, हिंदुस्तान के कृषि मंत्री है नरेंद्र सिंह जी तोमर साहब, और वो ऑटोमेटिकली इसके प्रेसिडेंट है, ऑटोमेटिकली इसके प्रेसिडेंट है नरेंद्र सिंह जी तोमर इस समय वर्तमान में। कल का पता नहीं है, कल क्या हो, परसों क्या हो, दो दिन बाद में क्या हो, क्योंकि ये सारी की सारी राजनीतिक पोस्ट होती है भाई, इसमें कभी भी है ना किसी के दिमाग में बैठ गया कि नहीं चेंज कर लेना है तो सेकंड डे चेंज भी हो सकते हैं। तो उपाध्यक्ष की बात कर लेते हैं, वाइस प्रेसिडेंट। तो जो भी हिंदुस्तान के स्टेट, सेंट्रल स्टेट मिनिस्टर होते हैं, केंद्रीय कृषि राज्य मंत्री, सेंट्रल स्टेट एग्रीकल्चर मिनिस्टर, वो ऑटोमेटिकली इसके उपाध्यक्ष होते हैं, ऑटोमेटिकली वो इसके वाइस प्रेसिडेंट होते हैं। और इस समय दो है कृषि राज्य मंत्री हिंदुस्तान के, मैं अपने राज्य की बात नहीं कर रहा हूं, हिंदुस्तान के कृषि राज्य मंत्री दो है, एक है पुरुषोत्तम भाई रूपाला और कैलाश चौधरी जी फ्रॉम बाड़मेर। यस, एक कैलाश चौधरी जी हैं बाड़मेर से, ये राजस्थान का सौभाग्य है, तो कैलाश चौधरी जी, और दूसरे हैं पुरुषोत्तम भाई रूपाला, ये दो कृषि राज्य मंत्री है, पुरुषोत्तम भाई रूपाला, पुरुषोत्तम भाई रूपाला। तो सारे के सारे ऐसे नोट करने भाई, पूरे के पूरे ऐसे कैसे आने चाहिए कि भाई कौन इसके अध्यक्ष है इस समय। पहले तो अध्यक्ष होता कौन है, फिर है कौन, उपाध्यक्ष होता कौन है और अभी है कौन, ये अलग अलग क्वेश्चन है, राइट भाई। चलिए आगे बढ़ जाते हैं और ICAR को अब सीधे ले चलता हूं मैं ICAR के डीम्ड यूनिवर्सिटी पे। तो आप सेकंड हेडिंग डाल लेंगे डीम्ड यूनिवर्सिटी ऑफ ICAR.
डीम्ड यूनिवर्सिटी। डीम्ड यूनिवर्सिटी का मतलब है these are the separate university, वो अपने आप में सर्वे सर्वा है, सब कुछ है वो। तो डीम्ड यूनिवर्सिटीज के बारे में बात कर लेते हैं। किसी को पता है कितनी डीम्ड यूनिवर्सिटी ICAR की? कोई बच्चा जिसको पता हो कि इतनी सारी डीम्ड यूनिवर्सिटी ICAR की है? पांच है भाई, किसी बच्चे ने कहा पांच है। भाई ICAR की जो डीम्ड यूनिवर्सिटी है वो है फोर, ICAR की फोर है, ICAR की ओनली फोर, फोर ICAR की यूनिवर्सिटी बेटा, deemed university note down, deemed university ICAR की ओनली फोर है, खुद की ICAR की चार है बेटा, ठीक है, बाकी तो पांच है बट ICAR की ओनली फोर। चलिए पहली डीम्ड यूनिवर्सिटी से आपको मिलाता हूं और वो है ये ICAR के दर्शन करे, दर्शन लाभ लेवे, दुनिया का सबसे बड़ा इंस्टीट्यूट, दुनिया का ही सबसे बड़े इंस्टीट्यूट में आता है एग्रीकल्चर में, और ये है पहली डीम्ड यूनिवर्सिटी IARI। जिस बच्चे का ख्वाब होता है मुझे कभी एग्रीकल्चर में पढ़ना है तो दुनिया के बेहतरीन इंस्टीट्यूट में पढ़ूं, तो this is for you. MSc PhD यहां से होती है IARI। तो write down IARI, Indian agriculture research institute, Indian agriculture research institute New Delhi में ये पूसा के नाम से जो वैरायटी जाती है वो इधर से आती है बेटा। तो यहां पर पूरा नाम है इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च, अभी पूरा नाम मैं दिखा भी दूंगा आपको, इंस्टीट्यूट, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान। चलिए मैं आपको सीधा ले चलता हूं उसी इंस्टीट्यूट पे, without wasting a moment. You can see the full name with building, this is IARI। भाई कभी हम लोग हम बीएससी में पढ़ा करते तो हमारा ड्रीम होता था, हमें कभी कोई कहे कि IARI से कोई स्टूडेंट आए तो हम पागल हो जाते, IARI से स्टूडेंट आए, IARI से जोबनेर में स्टूडेंट आए, भाई बहुत बड़ी बात हो गई। तो इतना बड़ा इंस्टीट्यूट है, हर किसी का सपना है कि कभी मैं वहां से पीजी करूं, कभी वहां से ना पीएचडी करूं IARI से। तो यह है इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान, IARI Pusa, New Delhi, Indian agriculture research institute. भाई नोट डाउन करें, उसके बाद में हम बात करते हैं इसके बारे में भी, कहां स्थापना हुई, कब स्थापना हुई, और वो भी रिवोल्यूशनरी ईयर था, सबसे बड़ा तो वही था जब इसकी एस्टेब्लिशमेंट हुई थी, सबसे बड़ा क्रांतिक साल तो वही था जब इसकी स्थापना हुई थी। जोबनेर भी मिनी IARI है, सही बात है, जोबनेर तो मिनी नहीं है, मतलब बहुत बड़ी IARI है, सही बात है, IARI के लगभग बराबर ही है एक्चुअली। अब चलते सीधा, मैं आपके इसके, इसको थोड़ा इसके बारे में आपको बता देता हूं। आप लोग इस समय सीधा IARI के पास है, इस समय आप घुसे हुए हैं IARI के अंदर, और IARI की जो स्थापना हुई थी ये भी एक बहुत बड़ा क्रांतिक साल था, 1905, 1905। और स्थापना जो हुई थी वो हुई थी बिहार के दरभंगा जिले के, भाई राजधानी के ऑफलाइन स्टूडेंट को तो इसका नाम परफेक्ट पड़ा है, दरभंगा जिले के गंडक नदी के किनारे ये वाला वो जगह था जहां बिहार में इसकी स्थापना हुई थी, बिहार के दरभंगा जिले के गंडक नदी के किनारे। लेकिन दुर्भाग्य था बिहार का, मैं तो कहूंगा बिहार का दुर्भाग्य था कि 1934 में आ गया अर्थक्वेक, भूकंप आ गया, भूकंप आ गया दोस्त, राइट है। तो यहां से ये बिल्डिंग यहां गिर जाती है और उसके बाद 1936 में इसको बिहार में नहीं लेके ट्रांसफर कर दिया गया नई दिल्ली में। तो 1936 was the year when it was transferred from Bihar to New Delhi. 1936, 1934 में यहां भूकंप आ जाता है, 1936 में इसको न्यू दिल्ली में ट्रांसफर कर देते हैं, स्थानांतरण। और यहां से इसका नाम भी बदल दिया जाता है। पहले इसका नाम हुआ करता था इंपीरियल एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट, जबकि आपने अभी लिखा है इसका पहले नाम था इंपीरियल एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट, जबकि अभी अभी आपने लिखा है इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट। तो यहां पर नाम भी इसका बदला गया 1946 में। 1946 में इसका नाम बदल दिया गया। पहले इसका नाम हुआ करता था इंपीरियल एग्रीकल्चरल रिसर्च इंस्टीट्यूट, तो 1946 में इसको बदल दिया गया, इंपीरियल को कर दिया गया इंडियन। तो यहां पे नाम इसका बदला गया, मैं नाम परिवर्तन, और वर्तमान में इसका नाम है इंपीरियल की जगह इंडियन। तो ये केवल एक वर्ड यहां से बदला गया था, सिंपली एक वर्ड, और वो वर्ड था ये वाला, इसका बना दिया गया था इंडियन। तो that's the almost almost all information about IARI। और जितने भी वैरायटीज है इसकी, जितनी भी वैरायटीज है बेटा, वो सॉरी मैं ये नहीं कहूंगा सारी वैरायटीज के पूसा लगता है, लेकिन जिनके पूसा लगता है ना वो सब आईआरआई से निकली हुई है। तो ये जनरली क्या करते हैं, पूसा नाम लगाते हैं। सभी के पूसा नहीं लगा हुआ है, लेकिन जिनके पूसा लगा हुआ है वो सब आईआरआई की है। भाई आम्रपाली के पूसा नहीं लगा हुआ फिर भी वो आईआरआई की है, मल्लिका के पूसा नहीं लगा हुआ फिर भी वो आईआरआई की है, लेकिन जिसके पूसा लगा हुआ है ना वो सारी की सारी आईआरआई से निकली है। तो ये इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट आपका फिनिश है, मोटी मोटी जानकारी। उसके बाद सीधा चलता हूं डीम्ड यूनिवर्सिटी नंबर दो, ICAR का डीम्ड यूनिवर्सिटी नंबर दो आ गया आपके सामने, IVRI, Indian veterinary research institute.
भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान आपके बीच है। Indian veterinary research institute, Indian veterinary research institute, Izzatnagar, Bareilly, Uttar Pradesh. तो आपको सीधा मैं ले आया हूं पशुओं के जो चिकित्सा होती है उसके सबसे बड़े इंस्टीट्यूट पे। अगर किसी बच्चे को लग रहा है कि नहीं मुझे अपना करियर बीवीएससी करनी है मुझे, या वेटनरी में करियर बनाना है, पशुओं का डॉक्टर बनना है, तो सबसे बड़ा नंबर वन इंस्टीट्यूट ऑफ हिंदुस्तान आपके बीच में है आईवीआरआई, इंडियन भाई आई हाँ Indian veterinary research institute, Izzatnagar, Bareilly, Uttar Pradesh. भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान, इज्जत नगर, बरेली, यूपी। तो ये next institute, next deemed university of ICAR भैया, सेकंड नंबर की डिम्ड यूनिवर्सिटी आपके बीच है, Indian veterinary research institute, Izzatnagar, Bareilly, Uttar Pradesh. मुझे लग रहा है सभी का नोट हो गया है और दर्शन लाभ भी आपने ले लिए। सीधा ले चलता हूं नेक्स्ट वाले पे, और ये है NDRI, national dairy research institute. If you want to make your career in the dairy field, तो डेयरी की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी है, डेयरी का सबसे बड़ा संस्थान है, डेयरी की सबसे शानदार वाली पढ़ाई यहां पर होती है, डेयरी का सबसे बड़ा रिसर्च यहां पर होता है, एनिमल मिल्क को लेके, है ना, दूध को लेके, दूध के प्रोडक्ट्स को लेके। तो एनडीआरआई आपके बीच में national dairy development, sorry national dairy research institute, और यह है करनाल हरियाणा, करनाल है हरियाणा। तो यह आ गया आपका करनाल हरियाणा, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान, Karnal Haryana, national dairy research institute, Karnal Haryana. If you want to make your career in the dairy field, भाई डेयरी से तो पढ़ते हैं ना, जैसे अपने यहां उदयपुर में इसका कॉलेज है, उदयपुर में जैसे इसका कॉलेज है, उसी तरह से ये उसका भी, उससे भी बड़ा इंस्टीट्यूट है, हिंदुस्तान का सबसे बड़ा इंस्टीट्यूट है इंडियन वेटरनरी की स्पेलिंग जरूर, वो sorry national dairy research institute, spelling वगैरह देख के लिखना बेटा, शानदार वाली। तो डेयरी में अगर किसी को जाना है तो यहां पर आपका वेलकम है एनडीआरआई में, national dairy research institute, Izzat Nagar, ओ करनाल हरियाणा, राइट है भाई। चलिए सीधा ले चलता हूं। अगर किसी को करनी है फिशरीज की पढ़ाई, मुझे ना मछली पालन में अपना करियर बनाना है, मछली की पढ़ाई करनी है, तो पेश है दुनिया का सबसे बड़ा, हिंदुस्तान का तो है ही, बल्कि दुनिया के सबसे बड़े इंस्टीट्यूट से आपको रूबरू कराता हूं। और ये है, ये है, ये है सिफे, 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 central institute for fisheries education, central institute of fisheries education, Mumbai, Mumbai, Mumbai.
मुंबई, आमची मुंबई। तो ये सिफे आ गए, इसको शॉर्ट में बोलते हैं सीपे सीपे सिफे। तो मुंबई मुंबई ये है मछली वाला CIFE, Central Institute of Fisheries Education, Mumbai Maharashtra. एकदम एग्जैक्ट नाम लिखना बेटा, Central Institute of Fisheries Education आमसी मुंबई महाराष्ट्र। केंद्रीय मछली पालन शिक्षण संस्थान मुंबई महाराष्ट्र। भाई पीडीएफओ से पढ़ाई नहीं होती है, जब तक लिखेगा नहीं याद नहीं होंगे। अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा जितना हो गया। एक तो बार बार एक कमेंट को नहीं करना, दोबारा कमेंट नहीं आएगा दोस्त। एक बार एक कमेंट रिपीट नहीं करनी है। शायद मेरी बात पहुंच गई होगी, आपने शायद रूल्स रेगुलेशन नहीं पढ़े आगे। एक कमेंट रिपीट नहीं होती यहां। हो गया भाई। ICAR से आप किसी भी डीम्ड यूनिवर्सिटी में जा सकते हैं बेटा, जहां जहां फैसिलिटी है, जिसमें पीजी की है वहां पीजी में जा सकते हैं, जहां यू, यूजी की फैसिलिटी है वहां पर यूजी में जा सकते हैं। चलिए भाई, ये ICAR के चार डीम्ड यूनिवर्सिटीज कंप्लीट है। कोई मुझे बताएगा चार डीम्ड यूनिवर्सिटीज कौन सी आई ICAR की? ICAR की कौन कौन सी डीम्ड यूनिवर्सिटीज आ गई? तो ICAR की आ गई आपकी IARI, IVRI, then NDRI, और चौथी आ गई CIFE, Central Institute of Fisheries Education. Is it clear? चलिए इसके बाद में ICAR की नहीं है बट एक डीम्ड यूनिवर्सिटी है, एक आधी और भी हो सकती है। ले भाई ले चलते हैं आपको सीधा अगली डीम्ड यूनिवर्सिटी पे। ये ICAR की नहीं है बट डीम्ड यूनिवर्सिटी, इसको बोलते हैं सुवार्ट्स। सुवार्ट्स चार डीम्ड यूनिवर्सिटी ICAR की है, ये नेक्स्ट डीम्ड यूनिवर्सिटी है जिसका नाम है सुवार्ट्स। सेम हिंगिपटम, सेम है Higginbotham University of Agriculture and Technology and Science. तो मिट स्वार्ट्स, इसके लिए भी बच्चे कभी आपने सुना होगा स्वार्ट्स में मेरा सिलेक्शन हो गया, स्वार्ट्स की तैयारी कर रहा हूं, ये वाला ये है next deemed university but not of not for ICAR. ये ICAR के लिए नहीं है, ICAR का नहीं है। हाँ इलाहाबाद में है, आजकल इसका नाम बदल दिया गया, ये प्रयागराज हो गया, इसलिए ना इसको आप प्रयागराज लिखेंगे बेटा, इलाहाबाद नहीं लिखेंगे, प्रयागराज। ये पहले का पुराना नाम है, अभी ये प्रयागराज हो गया, तो आप लोग लिखेंगे प्रयागराज यूपी के अंदर, प्रयागराज यूपी। तो ये है same Higginbotham University of Agriculture and Technology, Agriculture Technology and Science, पूरा नाम साइंस लिख लेना वहां पर भाई।
Science. और है कहां पर स्वार्ट्स? स्वार्ट्स है प्रयागराज, उत्तर प्रदेश। भाई लिख ले, कुछ बच्चे कह रहे हैं सर लिख तो लेने दो, आप जल्दी जल्दी बदल रहे हो। Sam Higginbottom University of Agriculture Technology and Science, 90% से कम नहीं बनते। इस साल गए ना राजधानी के स्टूडेंट्स गए, एक तो मेरी बिटिया गई है, क्या नाम उसका, स्वर्णिका, गोल्डनिका। गोल्डनिका को जानते होंगे सारे बच्चे जानते हैं, बहुत ही सुपर और जीनियस स्टूडेंट है, तो इधर ही पढ़ रही हो स्वर्णिका। बस प्यार से लाड से मैं उसको ना गोल्डनिका बोलती हूँ, नाम बोलता हूं, एक्चुअली उसका नाम तो स्वर्णिका है लेकिन बोलता हूं गोल्डनिका, प्यार से बोलता हूं, राइट है। तो ये हो गया सभी का। इसके बाद में सीधा ले चलता हूं आपको, ये पूरे के पूरे डीम्ड यूनिवर्सिटी यहां कंप्लीट हो जाते हैं। अब चलेंगे कुछ इंस्टीट्यूट जो ICAR के हैं, बहुत जबरदस्त है, और इसमें सबसे पहला, भाई कहां चला गई, हाँ, Sam Higginbottom University of Agriculture and Technology, Manas Pratap Singh ji कहां चले गए भाई, उसको बोलो इतनी इंपॉर्टेंट क्लास है, कहां चला गया, कहां जा रहा है? थोड़ा सा डिस्टर्बेंस आगे बढ़ा, कमेंट नहीं दिख रहे, हम्म, थोड़ा सा याद भी हो गए, बोलकर काम करवाना पड़ता है, सही बात। तो काजरी से मिलाते हैं भाई। अब आ गया है राजस्थान के, बल्कि हिंदुस्तान के बहुत सुपर इंस्टीट्यूट में से एक, काजरी रह काजरी शाबाश मारी काजरी जोधपुर मह काजरे। अरे भैया प्राइवेट, प्राइवेट से फर्क नहीं पड़ता है, उसके बारे में कभी पढ़ना आप, वहां के जो है ना बच्चों के बारे में जानना, प्राइवेट नहीं हो, फुली प्राइवेट नहीं है, बहुत बड़ा इंस्टीट्यूट है वो। आपका ये जो, जो जहां आप पढ़ रहे हैं ना गवर्नमेंट में, वो कुछ भी नहीं है उसके सामने, कुछ भी नहीं है स्वार्थ के सामने। काजरी, तो काजरी रह का याद कैसे करते हैं, काजरी रह काजरी शाबाश मारी काजरी जोध, Central Arid Zone Research Institute 1959 Jodhpur Rajasthan. This is Kajri, Kajri बाजरी आफरी रे जोधपुर, ऐसे भी याद कर लेते हैं, काजरी बाजरी आफरी जोधपुर, शाबाश मारी काजरी। सेंट्रल एरिड, एरिड बोले तो शुष्क, Central Arid Zone Research Institute Jodhpur Rajasthan. केंद्रीय शुष्क क्षेत्र या मरु क्षेत्र अनुसंधान संस्थान जोधपुर राजस्थान।
CAZRI, Central Arid Zone Research Institute हो गया काज 1959, जरूर लिखना बेटा। एस्टेब्लिशमेंट आ सकता है, हिंदुस्तान में है, हिंदुस्तान का बड़ा इंस्टीट्यूट है हिंदुस्तान का, और फिर ऊपर से राजस्थान में और है। तो काजरी का एस्टेब्लिशमेंट हुआ था 1959 में, और इसी साल ना, इसी साल पंचायती राज भी लगा था राजस्थान में। Panchayati Raj three tier system note कर लियो, 1959 में ही लगा था पंचायती राज राजस्थान के नागौर जिले में। तो एक क्वेश्चन यहां पे और निकल के आ गया, 1959 was the year when Panchayati Raj established in Hindustan from Nagaur, Rajasthan, right. Nematode also, भाई निमेटोड भी याद आ रहा है, वासुदेवा याद आ गया कईयों को कि बोला सर वासुदेवा ने भी है ना 1959 में सबसे पहले नीम का थाना में है ना निमेटोड को देखा था, मोलिया रोग को देखा था, मोलिया मोलिया रे हेट्रोडेरा एविनी। चलिए धन्यवाद। तो काजरी हो चुकी है, सीधा चलता हूं उसके बाद सी ए आर आई, आई कोई आइडिया लगाएगा कौन सा इंस्टीट्यूट हो सकता है? C A R I, Central Avian Research Institute, Central Avian Avian Research Institute, पक्षी वाला, ये आ गया पक्षी वाला, बोले तो केंद्रीय पक्षी अनुसंधान संस्थान, Central Avian Research Institute, Izzatnagar Bareilly UP, पे, पे, Izzatnagar Bareilly UP, पक्षी वाला है। Central Avian Research Institute Izzatnagar Bareilly UP, इसका एस्टेब्लिशमेंट जरूर याद करना, बहुत बार एग्जाम में आ चुका है। केंद्रीय पक्षी अनुसंधान संस्थान इज्जतनगर बरेली यूपी, यहां पक्षियों का स्टडी होता है। और किसी को आता है पक्षियों का अध्ययन क्या कहलाता है? Study of bird is called ornithology. पक्षियों का अध्ययन ऑर्निथोलॉजी, ऑर्निथोलॉजी पक्षियों का अध्ययन। कभी किसी बुक में पढ़ो ना बर्ड्स के बारे में तो इट विल बी ऑर्निथोलॉजी। और who is the father of Indian ornithology? किसी को आते हैं क्या ये पक्षियों का अध्ययन ornithology? Ornitho, O R N I N T H O, और रह, ये बेटा और है, रह है, और निंथो N I N T H O, भाई लिख देता हूं ना हिंदी में, ornitho, ornithology. And who is the father of ornithology? Doctor Salim Ali. Hindustan के जो ऑर्निथोलॉजी के जनक है वो है डॉक्टर सलीम अली।
Doctor Salim Ali, yes, father of ornithology. तो मुझे लग रहा है शायद आप लोगों ने नोट कर लिया होगा, central avian research institute Izzatnagar Bareilly Uttar Pradesh, केंद्रीय पक्षी अनुसंधान संस्थान इज्जतनगर बरेली उत्तर प्रदेश। और 1979 was the year when it was established in Izzatnagar Bareilly UP. चलिए भाई कौन सा आ सकता है? C C I I I F F R R I I, new institute है, मुझे लग रहा है सारे ज्यादातर बच्चों के लिए नया है ये। ये है inland fisheries research institute, central inland fisheries research institute, inland अंतस्थलीय। चलिए भाई पूरा नाम ही ले लेते हैं ताकि टाइम बच जाएगा। यह है C I F R I, C free, C free, C free, C free, C for central, I for institute, sorry inland, F for fisheries research institute Barrackpore West Bengal है, बैरकपुर वेस्ट बंगाल है। वो आएंगे भी, अभी कोचीन वाला भी आएगा, कई अलग अलग है, मछलियों के बहुत आएंगे, मछलियों के ना तीन चार इंस्टीट्यूट आएंगे, लेकिन ये कौन से वाला है? इनलैंड वाला है। इनलैंड वाला आपको मिलेगा बैरकपुर। तो inland fisheries Barrackpore, inland fisheries Barrackpore, Barrackpore, inland fisheries बोले तो अंतस्थलीय मछली अनुसंधान संस्थान बैरकपुर वेस्ट बंगाल है, वेस्ट बंगाल है भाई, दिख रहा है ना, या central inland fisheries research institute, यह है बैरकपुर वेस्ट बंगाल है, बैरकपुर पश्चिमी बंगाल है। चलिए भाई क्रीड़ा के पास, ओ सिब्बा, सिब्बा, आई आई ओ सिब्बा, सिब्बा, फिर मछली का, इस बार फिर से मछली आपके बीच है और वो है सिब्बा के रूप में, सिब्बा, सी आई बी ए, और ये है central institute of brackish water, खारा पानी, aquaculture, aquaculture Chennai, central institute of brackish water, brackish, brackish, B R A C K I S H, brackish water aquaculture. इस बार एक्वाकल्चर, एक्वाकल्चर मतलब जल संवर्धन, पानी में खेती, तो ये है सिब्बा, पेश है CIBA, central institute of brackish water aquaculture, central institute of brackish water aquaculture Chennai Tamil Nadu, central institute of brackish water aquaculture Chennai, CIBA, Chennai Tamil Nadu, CIBA CIBA, Chennai Tamil Nadu, CIBA CIBA, Chennai Tamil Nadu. तो central institute of brackish water aquaculture, और यह है चेन्नई तमिलनाडु सिब्बा। हो गया भाई। तो मछली का नंबर दो इंस्टीट्यूट आपके बीच में है।
हो गया। चलिए भैंस के पास चलते हैं। भैंस हिसार हरियाणा, भैंस Hisar Haryana, C I R B, Central Institute for Research on Buffalo, Research on Buffalo, भैंस, Central Institute for Research on Buffalo, Buffalo. और यह है भैंस का हिसार हरियाणा, भैंस हिसार हरियाणा। याद ही कैसे करते हैं? भैंस हिसार हरियाणा, भैंस हिसार हरियाणा, भैंस भैंस, बेबी को भैंस पसंद है। इसके ऊपर ना भजन भी आया था मूवीज के अंदर, बेबी को भैंस पसंद है। भाई भैंस को बहुत बुरा लगा जब उसने सुना कि भैंस के आगे बीन बजाना, उसको बड़ा गुस्सा आया। क्या भाई आप कोई सुअर के सामने कोई डीजे बजाते हैं? हमारे हमारे लिए ऐसी इस तरह के बकवास बकवास क्यों बनाते हो आप लोग? फिर उसको और भी ज्यादा बुरा लगा जब उसने सुना किसी से, भैंस ने सुना कि भैया काले अक्सर भैंस बराबर, तो बोला भाई सुअर बराबर नहीं हो सकते, कुत्ते बराबर नहीं हो सकते, हमारे क्यों पीछे पड़े हो, राइट है। तो भैंस के आगे बीन बजाना, भैंस के काले अक्सर भैंस बराबर, गई भैंस पानी में, फिर एक और आया गई भैंस पानी में, उससे तो उसको और भी ज्यादा गुस्सा आ गया, बोला भाई भैंस ही पानी में जाती है, बाकी सारे लोग ना सब हवा में उड़ते हैं, हमारे साथ इतना अत्याचार क्यों हो रहा है। लेकिन अचानक उसको अच्छा फील हुआ जैसे उसने सुना बेबी को भैंस पसंद है, बोला किसी को तो मैं पसंद आई, राइट है। तो ये भैंस वाला इंस्टीट्यूट है, दैट्स ओनली जोक। एक्चुअली वो बेस आता है, मुझे पता है, अब लिखना मत यहां की सर वो बेस होता है, I know technically I am the very strong person, right है, इसलिए लिखना मत। तो ये है Central Institute of for Research on Buffalo, Hisar Haryana, केंद्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान हिसार है हरियाणा, राइट है। चलिए भैया हो गया, भैंस का भी इधर फ्री हो गई, भैंस भैंस। चलिए बकरी के पास चलते, हम्म बकरी मन बकरी पढ़ा दो जी। यह है सी I R J. हंसना बहुत जरूरी है मेरे क्लास, ये तो भाई ऑफलाइन में कभी एक दिन लेके देखना, पागल हो जाओगे। I am late, कोई बात नहीं बेटा, लेट वेट कोई नहीं होता, आगे तभी ठीक है। भैंस भैंस, C I R G, Central Institute for, same to same है, वहां पर बी था यहां पर जी है, वो सेम ऊपर वाला इंस्टीट्यूट ही है भाई। वहां पर क्या था, Central Institute for Research on Buffalo, तो ये है Central Institute for Research on Goat, बकरी बकरी बकरी, इसको याद कैसे करते हैं? मखदुम मखदुम बकरी तो मखदुम मखदुम बकरी तो मखदुम। ये मथुरा में है, लेकिन एग्जैक्ट उस जगह का नाम है मखदुम, तो मखदुम फर है मथुरा यूपी।
मखदुम मखदुम बकरी तो मखदुम मखदुम बकरी तो। तो central institute for research on goats, बकरियों पे अनुसंधान करने के लिए यह है मखदुम फर है मथुरा उत्तर प्रदेश। केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान मखदुम फर है मथुरा यूपी। तो मखदुम मखदुम बकरी तो ऐसे याद करते बच्चे भाई। बकरी का अनुसंधान संस्थान, केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान मखदुम फर है मथुरा यूपी। मथुरा भी एग्जाम में आंसर आ सकता है, मखदुम फरह भी आ सकता है। पूरे याद करने पड़ेंगे आपको, पूरे के पूरे याद करने पड़ेंगे भाई। तो बकरी यहां फ्री हो गई। चलिए सीधा चलते हैं C I A E, central institute of agricultural engineering. Agricultural engineering यह है Bhopal Madhya Pradesh. Central institute of agricultural, ये क्या हो जाएगा? एग्रीकल्चरल इंजीनियरिंग। एग्रीकल्चरल इंजीनियरिंग ये है कहां पर? यह है भैया हां भोपाल मध्य प्रदेश। अच्छा, राजस्थान में एग्रीकल्चरल इंजीनियरिंग की कोई कॉलेज आपकी नजर में हो? कोई जानता है एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग कॉलेज राजस्थान में जहां पर एग्रीकल्चरल की इंजीनियरिंग वाली पढ़ाई होती है, एग्रीकल्चरल वाली इंजीनियरिंग वाली? भाई जा चुके, बधाई आपको। एग्रीकल्चरल इंजीनियरिंग की कोई कॉलेज आपकी नजर में? यस, वो है उदयपुर में, उसका नाम है सीटीएई, सीटीआई बोलते हैं लोग उसको। राजस्थान में एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग का एक ही कॉलेज है, उसका नाम है CTAE, CTAE college of technology and agricultural engineering Udaipur में, वन एंड वन ओनली। तो यह है सी सी आई ए, पेश है C I A E, central institute of agricultural engineering Bhopal, Bhopal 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 में है भाई, Bhopal Madhya Pradesh. Central institute of agricultural engineering Bhopal Madhya Pradesh आपके बीच है भाई। एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग का नाम आते ही भोपाल है, मध्य प्रदेश। भोपाल का नाम आते ही भोपाल गैस ट्रेजेडी, भोपाल है गैस ट्रेजेडी, किसी ने नाम सुना हो? 2 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी, 2 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी रात के 12 बजे Union Carbide India Limited factory, जो सेविन के नाम से प्रोडक्ट बनाती थी, भोपाल गैस त्रासदी, किसी ने नाम सुना हो? हर एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है एक आधा। 2 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी।
दो दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी की बात है, 84 की। रात का टाइम था, लगभग 12 बज रहे थे, और एक फैक्ट्री थी Union Carbide India Limited, Union Carbide India Limited, जो सेविन के नाम से प्रोडक्ट बना दी थी। सेविन, उसके प्रोडक्ट किस नाम से मार्केट में आते थे? सेविन। और रात के ठीक 12 बजे एक गैस का रिसाव हो गया था, एम आई सी। उस गैस का नाम था M I C, methyl isocyanate, methyl isocyanate, methyl isocyanate. और पच्चीस सौ लोग, पच्चीस सौ लोग सोए के सोए ही रह गए थे। बस जंदाड़ को धन देख लो और आज को धन देख लो, जंदाड़ को धन देख लो, आज को धन देख लो। उसके बाद में हम मनाने लगे, 2 दिसंबर के दिन मनाते हैं राष्ट्रीय प्रदूषण निरोधक दिवस। नोट कर लियो भाई, पॉल्यूशन डे 2 दिसंबर को मनाया जाता है, राष्ट्रीय प्रदूषण निरोधक दिवस। ये जो मैंने अभी कुछ लाइनें बोली, इनमें से कहीं ना कहीं कोई ना कोई क्वेश्चन आपको मिल ही जाएगा किसी एग्जाम में, बहुत अच्छे वाले। चलिए बेटा, इसके बाद में सीधा ले चलता हूं मैं सीआईए से फ्री होके मैं सीधा ले चलता हूं राजस्थान का ही नहीं हिंदुस्तान का बहुत बड़ा इंस्टीट्यूट सीआईएएच, राजस्थान का गौरव है, हिंदुस्तान का बहुत बड़ा इंस्टीट्यूट है सीआईएएच। और ये राजस्थान का गौरव मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि ये राजस्थान में, ठीक है भाई, CIAH, Central Institute of Arid Horticulture, Arid Horticulture, Arid Horticulture, Arid Horticulture, Arid Horticulture, Arid Horticulture. और सौभाग्य रहा मेरा भी एमएससी किया तो इसके पास में कॉलेज था हमारा, 3 किलोमीटर का गैप था, तो अक्सर कभी-कभी विजिट हो जाती थी। और बहुत बड़ी बात थी, Central Institute of Agriculture Research, oh Arid Horticulture, sorry, Central Institute of Arid Horticulture, शुष्क उद्यानिकी, हिंदी बीच बोला है शुष्क उद्यानिकी, तो केंद्रीय शुष्क उद्यानिकी अनुसंधान, अनुसंधान नहीं आएगा, रिसर्च शब्द नहीं आ रहा ना, तो केंद्रीय शुष्क उद्यानिकी संस्थान सीआईएएच, यह है राजस्थान, बोले तो बीकानेर राजस्थान। 1993 में इसका एस्टेब्लिशमेंट था। ये भी आपको जिनकी जरूरत है उनको हम शो कर रहे हैं, इसका जरूर लिखिएगा बेटा। 1993 was the year when CIAH was established in Bikaner, Rajasthan. Central Institute of Arid Horticulture, Bikaner, Rajasthan.
चलिए भाई नेक्स्ट पे आपको ले चलते हैं। और ये भाई बहुत बड़ा इंस्टीट्यूट है, मतलब आप you can't imagine, you can't imagine about ICAR institute. जब आप देखेंगे तो आपको लगेगा कहां गया मैं, ये तो जन्नत है, ये तो जन्नत है, ऐसा हिंदुस्तान में इंस्टीट्यूट हो सकता है कोई? आप बिलीव नहीं करेंगे, जब आप अंदर जाएंगे तो आपको लगेगा ये कहां आ गया यार, इस तरह के भी इंस्टीट्यूट है कि हिंदुस्तान में इतने बड़े बड़े इंस्टीट्यूट है सारे ICAR के ही, ICAR के सभी, ये ICAR ही चल रहा है अभी पूरा का पूरा ही। तो आगे ले चलते हैं आपको, और सीधा मैं आपको चाहूंगा आपको ले जाऊं Maharashtra, Maharashtra, Nagpur Maharashtra, CICR, Central Institute for Cotton Research, कपास नागपुर महाराष्ट्र। बच्चे याद ही ऐसे ही करते हैं, कपास Nagpur Maharashtra, Central Institute for Cotton Research, Cotton Research, Cotton Research, Cotton Research, ICAR के इंस्टीट्यूट है सारे के सारे। तो यह है Central Institute for Cotton Research, Nagpur Maharashtra, Nagpur Maharashtra. और याद करते हैं कपास नागपुर महाराष्ट्र, कपास नागपुर महाराष्ट्र। तो CICR, Central Institute for Cotton Research, Nagpur Maharashtra. Hindi हो जाएगी केंद्रीय कपास है अनुसंधान है संस्थान है, नागपुर महाराष्ट्र। चलिए बेटा सीधा ले भाई, ज्यादातर इंस्टीट्यूट आपको वहीं मिलेंगे जहां पर उसका प्रोडक्शन ज्यादा होता है या फिर प्रोडक्टिविटी ज्यादा होती है, ठीक है, दोनों में से कोई एक है वहीं पे मिलेंगे आपको। तो कभी कपास में ना, कभी गुजरात, कभी महाराष्ट्र, इनमें कंपटीशन चलता है भाई। चलिए बेटा नेक्स्ट पे चलते हैं। और ये आ गया, हो गया महाराष्ट्र, नागपुर लिख लिया भाई। फिर एक बार मछली से मिलवाते हैं आपको, और इस बार है C I F T, C I F T, Central Institute of Fisheries Technology, Fisheries Technology, केंद्रीय मछली प्रौद्योगिकी संस्थान, Central Institute of Fisheries Technology, Fisheries Technology, Cochin Kerala. ये नाम बदल दिया गया है, इसका नाम पहले दूसरा हुआ करता था, अभी चेंज हो गया है। यह है Central Institute of Fisheries Technology, CIFT, you can say it in briefly, CIFT, CIFT है।
Cochin Kerala, Cochin Kerala, Kochi, Kochi बोलते हैं, कोचीन बोलते हैं, एक नाम और भी है इसका मैं भूल गया। Actually I have visited this Cochin last year, तो इसका एक नाम और है, वहां के लोकल लैंग्वेज में और बोलते हैं इसको। तो central institute for fisheries technology, केंद्रीय मछली प्रौद्योगिकी संस्थान, कोचीन केरल, 1957 में इसका एस्टेब्लिशमेंट हो गया था। आई आई ओ सिफा सिफा आई आई, मछलियों के खूब है ना भाई। जो तीसरा इंस्टीट्यूट आ गया मछली का ही। फिर एक बार भाई हो गया सभी का, उतर गया। Central institute of fisheries technology Cochin Kerala, केंद्रीय मछली प्रौद्योगिकी संस्थान कोचीन केरला, राइट है। सीधा ले चलते आपके आपको सिफा सिफा आई आई ओ सेफा सेफा आई आई ओ, सिफा है Bhubaneswar Odisha, Odisha. Central institute of fresh water, fresh water, right है, fresh water aquaculture, fresh fresh ताजा पानी, मीठा पानी। तो सिफा क्या होगी? Central institute of fresh water aquaculture Bhubaneswar Odisha, Odisha, Odisha. Central institute of fresh water aquaculture. Aquaculture क्या होता है? जल संवर्धन, जहां पानी में ही खेती होती है या पानी में ही है ना, किसी को भाई खेती है, मछलियों की खेती कहलाती है, वो फार्मिंग है, it's a type of farming. तो यह है central institute of fresh water aquaculture Bhubaneswar Odisha, 1987 में इसका एस्टेब्लिशमेंट है। हिंदी में कहते हैं केंद्रीय, केंद्रीय ताजा मछली पालन संस्थान भुवनेश्वर ओडिशा। सिफा आई आई ओ सिफा सिफा, central institute of fresh water aquaculture Bhubaneswar Odisha. केंद्रीय ताजा पानी, भाई ताजा बोले तो मीठा भी लिख सकते हो, ताजा फ्रेश वाटर मींस क्या होता है? मीठा पानी, ताजा पानी, बहुत आर सेम थिंग। मीठा भी बोलते हैं भाई, फ्रेश वाटर मीठा ताजा एक ही बात, ताजा नहीं बोलते एक्चुअली, मीठा ही बोलते हैं, ज्यादा मीठा ही बोलेंगे। फिर से एक बार सीधा ले चलता हूं आमची मुंबई, सिरकोट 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 सिरकोट, central institute for research on cotton technology, cotton technology, central institute for, central institute for, for का ऑफ का एंड का इनका एब्रीविएशन नहीं होता है, ये नहीं आते हैं। आ भी जाते हैं, कई बार डाल देते हैं कुछ लोग अपने इंस्टीट्यूट का नाम थोड़ा अच्छा करने के लिए डाल देते हैं, बाकी जनरली इनका यूज नहीं करते हैं। तो सेंट्रल इंस्टीट्यूट फॉर, तो फॉर नहीं आया, research on cotton technology, cotton technology, केंद्रीय कपास है प्रौद्योगिकी संस्थान है, केंद्रीय कपास है प्रौद्योगिकी संस्थान है, आमची मुंबई, आमचे मुंबई। तो central institute for research on cotton technology, Mumbai, Maharashtra. आ गया भाई, कितना बढ़िया इंस्टीट्यूट है। मुंबई में इतनी जगह बहुत होती है, ICAR के पास इतनी बड़ी जगह है, बहुत बड़ी बात है भाई। एक प्लॉट लेना बड़ा मुश्किल होता है, वहां पर इतने बड़े बड़े इंस्टीट्यूट डाल रखे हैं मुंबई में भी। सोचो आप कितना बड़ा institute ICAR. Sirkot, central institute for research on cotton technology, Mumbai, Maharashtra. बढ़ जाऊं आगे, केंद्रीय कपास प्रौद्योगिकी अनुसंधान, भाई कपास का और आया था, सीआईसीआर है, central institute for cotton research on cotton research, वो था नागपुर महाराष्ट्र। ये कॉटन टेक्नोलॉजी का है, सिरकोट है, इसको बोलते हैं सिरकोट है। कौन सा कोट है? सिरकोट है। सिरकोट, सिरकोट मुंबई में, सीआईसीआर है नागपुर, नागपुर, नागपुर। सिरकोट, सिरकोट मुंबई में, सिरकट, सिरकट मुंबई में, सीआईसीआर है नागपुर, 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 नागपुर। चलिए भैया, इसके बाद सीधा मैं ले चलता हूं आपको लखनऊ में, मुंबई से सीधा लखनऊ, पूरा हिंदुस्तान क्रॉस। और ये आ गया सी I S H. अक्सर आप बुक्स में इसको पढ़ते हैं भैया, बड़ा इंस्टीट्यूट है सब ट्रॉपिकल हॉर्टिकल्चर का, central institute, central institute of sub tropical. इस वर्ड में दो आएंगे, सब ट्रॉपिकल दोनों आएंगे भाई, यहां पर दोनों आएंगे, सब ट्रॉपिकल, सब ट्रॉपिकल सेंट, इसको एस टी एच नहीं बोलेंगे ना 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 सर इंस्टीट्यूट लर्न है बट कंफ्यूज हो जाते हैं ना भाई, अब नहीं होंगे, अब नहीं होंगे, आपने बताया नहीं मुझे, हो जाते हैं, नहीं तो मैं अब तक तो सबको याद करा देता। Central institute of sub tropical horticulture, भाई मैनू सारे याद है, सच्ची बता रहा हूं, पूरे के पूरे, कोई से पूछ लो, कभी पूछ लो, रात को दिन को। ये एक्चुअली मैं बुक नहीं लेता हूं, ये जब इंस्टीट्यूट पढ़ाता हूं I don't have any book, ऐसे पढ़ाता हूं ऑफलाइन क्लास के अंदर, पूछ लो बच्चों से जो ऑफलाइन के बच्चे हैं, तो कंफ्यूज नहीं होता है, केवल आपके दिमाग में बैठा हुआ कि मुझे ये नहीं आ सकते। तो central institute of sub tropical horticulture ये है लखनऊ, Lucknow, Central Institute of Sub Tropical Horticulture Lucknow UP, बहुत अच्छा इंस्टीट्यूट है। Lot of varieties of the fruit crops have been release from here, बहुत सारी वेराइटीज यहां से निकाली गई फ्रूट क्रॉप्स की, वेजिटेबल्स की, राइट है भाई। तो Central Institute of Sub Tropical Horticulture, उपोष्ण बागवानी, यस उपोष्ण बागवानी, उपोष्ण, केंद्रीय उपोष्ण बागवानी या उद्यानिकी कह दो। माइंड में इंडिया का मैप के हिसाब से पिक्चर सेट कर लो इंस्टीट्यूट का, सही बात नहीं। एक बार जैसे कोई विजिट कर ले तो उसको तो कोई दिक्कत आती नहीं, वो तो एक बार देख के आ गए, लेकिन बच्चों को तो केवल केवल इमेजिन करना है, इधर होगा उधर होगा या ऐसा होगा, है ना, तो थोड़ी दिक्कत आ जाती है। लेकिन बार बार कभी चर्चा हो, कभी क्वेश्चंस आते रहे, है ना, इस तरह की फोटो कभी देखते रहे, फोटो दिखा दिखा के पूछते रहे, बोला बेटा ये क्या है, बोला ये तो आम है, बोला ये क्या है, बोला ये तो एप्पल है, बोला ये क्या है, बोला ये तो कैट है। तो इस तरह से ना ऐसे आ जाते धीरे धीरे, ऐसा नहीं है। तो C I S H very important institute है, लखनऊ यूपी में है, Central Institute of Sub Tropical Horticulture, 1972 का इसका एस्टेब्लिशमेंट है। चलो थोड़ा सा मिला देते हैं, ऐसा एक इंस्टीट्यूट और है, ये सब ट्रॉपिकल का है, अगला टेम्परेट का है, टेम्परेट का है, ठंडी जगह के लिए। तो Central Institute of Temperate Horticulture, शीतोष्ण उद्यानिकी, ये श्रीनगर में है, श्रीनगर में है। भाई भगवान ना कभी कभी मेरे को ICAR में लगा था तो इसी में मेरे को नौकरी मिलती, मजा आ जाता। क्या जन्नत है श्रीनगर, तो वैसे ही जन्नत है भाई, श्रीनगर तो वैसे ही जन्नत है, श्रीनगर द बेस्ट, रियल में, रियल में क्राउन ऑफ इंडिया है। J and K is the real crown of India. वहां की जो खूबसूरती, वहां की जो वादियां है, वहां की जो पहाड़ है, वहां की जो नदियां है, वहां का जो क्लाइमेट है, वो अपने आप में बेमिसाल है। तो Srinagar J and K, Central Institute of Temperate Horticulture Srinagar J and K, केंद्रीय शीतोष्ण उद्यान, भाई दोनों लिख रहे हैं। मुझे पता आप में से कई सारे बच्चे हैं जो हिंदी वाला लिख रहे हैं, कई सारे हैं जो इंग्लिश मीडियम को नो प्रॉब्लम, वो इंग्लिश लिख सकते हैं, लेकिन हिंदी के बच्चों को दोनों लिखने हैं, हिंदी के बच्चों को दोनों लिखने बेटा, दोनों के दोनों लिखने हैं हिंदी वालों को, तब भी सक्सेस हो पाओगे, इंग्लिश वालों को एक में काम हो जाएगा, राइट है। चलिए बेटा नेक्स्ट पे चलते हैं। तो Central Institute of Temperate Horticulture Srinagar, केंद्रीय शीतोष्ण उद्यानिकी संस्थान श्रीनगर जे एंड के। दिख रहा है ना कितना बढ़िया मौसम है, आप देखिए कितनी बढ़िया पीछे वो है, आकाश है, कितना है ना अच्छा, बहुत शानदार इंस्टीट्यूट होते हैं। इंग्लिश में लिखना जरूरी हिंदी वालों को, भले ही चाहे वो हिंदी में ना लिखे कोई दिक्कत ना है, लेकिन इंग्लिश में आना जरूरी है, नहीं तो दिक्कत हो सकती है भाई।
मामा जी जे एंड के में, बधाई हो भाई। याद इंग्लिश में भी करना सबको, नहीं तो क्वेश्चन में कंफ्यूज। इंग्लिश में कर लो ना, हिंदी छोड़ो, ऐसे लिखा हुआ हिंदी में तो बस भाई समझ में आ जाए किसका ही, ये समझ में तो आ जाए टेम्परेट होता क्या है, इसलिए हिंदी में देख लेते बस। तो अगला आ गया सिपेट, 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 सिपेट। आप लोगों ने पढ़ी होगी, आप लोगों ने सुनी होगी महामाया की फेट, लेकिन यहां पर है बहुत बड़ी फेट, बोले तो CIPHET, Central Institute of Post Harvest Engineering, Post Harvest Engineering and Technology. और यह है लुधियाना, लुधियाना, अंकित जी वाला लुधियाना, लुधियाना, लुधियाना पंजाब। भाई सीधा हम पहुंच गए हैं लुधियाने विच। वो फोटो खिंचवा रहे हैं भाई, या तो अंकित जी भी कहीं है क्या इधर लुधियाने में? ना ना, ये दूसरी में है। तो ये Central Institute of Post Harvest Engineering and Technology. Offline का लिखा हुआ है बेटा, चेंज हो गए ना। ऑफलाइन का जिनके पास लिखा हुआ है उनके चेंज हो गए, ये कई सारे इंस्टीट्यूट बदल गए बेटा, इसलिए दोबारा लिखना पड़ेगा हर बच्चे को। ऑफलाइन का लिखा हुआ है या तो उसको ही करेक्शन करते जाओ, नहीं तो बदल गए बेटा इंस्टीट्यूट सारे के सारे, काफी मतलब काफी सारे चेंज हो गए, नाम चेंज हो गए, किसी के ना जगह एक आधे की जगह चेंज हो गई। वो फूल वाले को उधर ले गए महाराष्ट्र में, हमने पढ़ पढ़ के बोला फूल वाला कहाँ है, फ्लोरिकल्चर इंस्टीट्यूट, बोला जी वो तो आईआरआई में नई दिल्ली के अंदर ही है, पता लगा वो तो महाराष्ट्र पहुंच गया, इसलिए हाँ वो तो सीधा दिल्ली से महाराष्ट्र गया, इसलिए दोबारा लिखना पड़ेगा। Central Institute of Post Harvest Engineering and Technology Ludhiana, केंद्रीय पोस्ट हार्वेस्ट अभियांत्रिकी एवं प्रौद्योगिकी संस्थान लुधियाना पंजाब। नाम चेंज हो गए, लगभग के नाम चेंज हो गए भाई, चेंज ही दुनिया है। हो गया। चलिए सीधा ले चलता हूं समफरी पे, मतलब सीएमएफआरआई। फिर से एक मछली आ रही है, मछली जल की रानी है, लेकिन यहां पर है हमारे ऊपर इसने बंदूक तानी है। इतने भी कोई होते हैं क्या, चार चार पांच पांच हो गए। तो अगला आ गया सीएमएफआरआई, सेंट्रल मेराइन, मेराइन खारा पानी, समुद्री पानी, मेराइन फिशरीज रिसर्च इंस्टीट्यूट, फिर से कोच्चि, आई आई ओ कोचिन केरल, आई आई ओ मछली वाला, भाई समुद्र है ना इधर तो ये, हाँ ये तो इधर तो समुद्र है भाई, यहाँ तो आएगा खारा पानी वाली मछली, फलाने वाली मछली। तो सीएमएफआरआई सेंट्रल मेराइन या मेरीन कह दो, fisheries research institute Kochi Kerala, Kochi Kerala, Kochi Kerala आ रहा है भाई।
कोची केरल। ब्रेकिस का स्पेशल है, ब्रेकिस वाटर का ना वो मैंने पढ़ा दिया चेन्नई में, ब्रेकिस वाटर वाला स्पेशल है, इसका तो नाम मेरा ही नहीं याद करना पड़ेगा। मेराइन वाला आपका कोची केरल में है, एंड ब्रेकिस वाटर एक्वाकल्चर वो आपका सीधा चेन्नई में जाता है, ब्रेकिस डालते ही हो गया भाई। पूरा नाम लिख लिया हिंदी में, केंद्रीय समुद्री मछली, समुद्री मछली अनुसंधान संस्थान। किधर मिला? बोला सर कोची केरल। कोचीन कह दो, कोची कह दो, फर्क ना पड़ता। हो गया भाई। चलो बेटा सीधा ले चलता हूं आपको फिर से एक बार केरला में, और यह है CPCRI, central plantation crop research institute. Kasaragod कह दो, कासरगोड कह दो, केरल में है सेंट्रल प्लांटेशन, जिनकी रोपाई करते हैं, कॉफी है, चाय है, कौवा है, है ना भाई, कोकोवा, इनके प्लांट तैयार करते हैं, रोपाई वाली फसलें ये। तो central plantation crop research institute Kasaragod Kerala, केंद्रीय रोपण फसल अनुसंधान संस्थान है, आईआईओ केसरगोड, चौकी केरल, जिले का नाम चौकी है। ऐसे ही यहां पे टी लग जाएगा, अभी थोड़ी देर में देखना, यहां पे टी लगेगा तो वो त्रिवेंद्रम में पहुंच जाएंगे, वो ट्यूबर क्रॉप्स का है। ऐसा इंस्टीट्यूट जस्ट आने वाला है, थोड़ी देर में आने वाला है। यह है सेंट्रल प्लांटेशन क्रॉप है, रोपण फसल वाला, जहां पे पौधों की रोपाई करते हैं, उनका संस्थान है, उनका रिसर्च होता है। तो central plantation crop research institute Kasaragod या कासरगोड, चौकी केरल, केंद्रीय रोपण फसल अनुसंधान संस्थान केसरगोड है, चौकी केरल। आलू आलू रे, अरे आलू आलू रे, कोफरी सोलन शिमला आलू रे, आलू आलू रे, अरे आलू आलू रे, कोफरी सोलन शिमला आलू रे, आलू आलू रे। सेंट्रल पोटैटो रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये तो सबको आता है भाई। Central potato research institute, Kufri Solan Shimla, पहाड़ों के बीच ढलानों वाली रोडें, गाड़ी पार्किंग करने की जगह कम से कम, गाड़ी पार्किंग करो तो पीछे ना वो लगाओ, पत्थर लगाओ, नहीं तो आ जाती है नीचे ऐसे ही, है ना, गुड़ जाया करे, राइट है। तो ये है सीपीआरआई, ढलान वाली रोडे, ढलान वाली रोडे। देखिए आप भाई, जगह कम होती है ना पहाड़ों के ऊपर, पहाड़ों पे जगह कम होती है तो ऐसी जगह मिलती है जहां ही बना लेते हैं जी। आप, आप पधारे, तशरीफ ले जाए। तो central potato research institute Kufri Solan Shimla Himachal Pradesh, केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान कुफरी सोलन शिमला हिमाचल प्रदेश। भाई वैरायटीज में लगता है ना, कुफरी लालिमा, कुफरी देवी देवा, कुफरी सीतमान है, कुफरी किसान है, ये सारे के सारी वैरायटीज इधर से ही निकलती है ना बाबा। कुफरी सोलन शिमला से निकलती है भाई, कुफरी है ये, कुकरी ना है। Central potato research institute Kufri Solan Shimla Himachal Pradesh 1949 में एस्टेब्लिश्ड। देखो ना आप कितना शानदार, ये तो जन्नत है भाई, ये भी जन्नत है। हिमाचल जे एंड के ये जन्नत है, केरला जन्नत है, साउथ लगभग जन्नत है। हो गया भाई। रोड की ढलान पे ध्यान देवे, पहाड़ों पे है ना कुफरी, ये शिमला विमला सब पहाड़ों पे, तो रोड की ढलान पे ध्यान देवे ना। चले भाई सीधा ले चलता हूं आपको jute Barrackpore, jute Barrackpore, jute Barrackpore, क्रिजाफ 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 क्रिजाफ, इसको ना ऐसे बोलते हैं क्रिजाफ, क्रिजाफ। Central research institute for, right है, for jute and allied fibre, for है jute, J for jute, and इसके बीच में एंड लगेगा, एलाइड फाइबर्स, रेसे फाइबर्स। इसको याद ही कैसे करते हैं? Jute Barrackpore, jute Barrackpore, jute Barrackpore, jute Barrackpore, jute Barrackpore. ये जूट वाला है ना भाई, पर्सन वाला। तो ये है इसका पूरा नाम। और ये इंस्टीट्यूट हिंदुस्तान का ध्वज यहां लहराता हुआ, फिर से ICAR का इंस्टीट्यूट, आपके ICAR, सारे इंस्टीट्यूट ICAR के चल रहे हैं, क्या बात कर रहा, इतने ICAR के इंस्टीट्यूट पूरे इंडिया में। अरे ये तो मेन इंस्टीट्यूट है, इसके अलावा छोटे छोटे इनके सब स्टेशन और है, सब इंस्टीट्यूट और है इतने। हाँ अभी तो कुछ नहीं है, अभी तो चल रहा है भाई, स्टार्ट ही अभी तो, अभी तो ICAR ही ICAR चल रहा है हिंदुस्तान में। तो ये आ गया है CRISAP, central research institute for jute and allied fibre. Allied कहते हैं समवर्गीय, समवर्गीय का मतलब क्या होता है, वैसे के वैसे ही, जूट जैसे ही। तो केंद्रीय पटसन, जूट को हिंदी में कहते हैं पटसन, वह समवर्गीय रेशा अनुसंधान संस्थान क्रिजाप, क्रिजाप बारकपुर जूट बारकपुर क्रिजाप बारकपुर, क्रिजाप एंड जूट, ऐसे याद करते हैं। सेंट्रल, भाई याद हुआ, central research institute for jute and allied fibre, allied fibre. तो जूट, केंद्रीय जूट एवं समवर्गीय रेशा अनुसंधान संस्थान, बैरकपुर, पश्चिमी बंगाल, 1953 वाज द ईयर।
कुछ दिखा भाई पूरे हिंदुस्तान का है ना best, one of the best institute jute के लिए। आयो आयो रे क्रीड़ा, आयो आयो रे क्रीड़ा, क्रीड़ा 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 क्रीड़ा। ये कीड़ा ना है, क्रीड़ा है, क्रीड़ा क्रीड़ा, इसको शॉर्ट में बोलते हैं क्रीड़ा, क्रीड़ा क्रीड़ा ऐसे बोलते हैं, क्रीड़ा। Central research institute for dryland agriculture, dryland agriculture, dryland agriculture, central research institute for dryland agriculture, central research institute for dryland agriculture, Hyderabad. आयो अन्ना, हैदराबाद, हैदराबाद का एग्रीकल्चर बहुत डेवलप है अन्ना। अन्ना हैदराबाद में बहुत सारे इंस्टीट्यूट है अन्ना, CRIDA Hyderabad, ICRISAT Hyderabad, a lot of institutes are Hyderabad. आयो अन्ना, इधर का एग्रीकल्चर बहुत मजबूत रहे, हैदराबाद तेलंगाना, राइट है। तो ये हो गया क्रीड़ा। लो भाई हैदराबाद पहुंचा दिया ना आपको, आयो अन्ना हैदराबाद लेके आ गए ना। Central research institute for dryland agriculture, dryland agriculture बोले तो केंद्रीय शुष्क भूमि क्रीड़ा हैदराबाद, केंद्रीय शुष्क भूमि कृषि अनुसंधान संस्थान, केंद्रीय शुष्क भूमि कृषि अनुसंधान संस्थान, और यह है आयो हैदराबाद रहे तेलंगाना 1985, यस। केंद्रीय शुष्क भूमि, शुष्क मृदा भूमि कृषि अनुसंधान, कृषि भी लगता है ना भाई, ड्राईलैंड एग्रीकल्चर है भाई। केंद्रीय शुष्क भूमि कृषि अनुसंधान है, संस्थान है, तो ये बन गया क्रीड़ा, और क्रीड़ा हैदराबाद तेलंगाना रहे, कौन सा गाना रहे, तेलंगाना। अब हम आपको ले चलते हैं एक संस्थान जिसने बदल लिया अपना नाम, और मैनू उम्मीद ना थी कभी वो नाम बदल लेगा, मैनू बिल्कुल उम्मीद ना थी कभी ये नाम बदल लेगा। मतलब जो मेरा फेवरेट संस्थान, जो पहले पहले मैं याद करता था, पहली पहली फसल का था, उसने भी इतना दगा किया है कि उसने भी अपना नाम बदल लिया है। तो आपकी CRRI central rice research institute अब बन चुकी है NRRI। भाई इतना मुझे नहीं लग रहा था इतना बड़ा धोखा मेरे साथ होगा, जिंदगी होगी मैनू याद करते करते। CRRI central rice institute, rice research institute, ये तो बन गया भैया, करी था पहले CRRI था, अब बन गया नरी। तो यहां नाम यहां बदला गया, बड़ी खबर यहां से निकल के आ रही है। सेंट्रल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट अब बन गया है नेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट। तो बड़ी खबर यहां से निकल के आ रही है, बड़ा फेर बदल यहां पर हुआ है। जिस संस्थान को बच्चे जन्म से याद कर रहे थे, मतलब कक्षा 11-12 से कर रहे थे, सेंट्रल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट, उसने भी अपने आप को बदल लिया है और वो अब नहीं रहा है सेंट्रल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट, अब वो बन गया है नेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट। हे भगवान, क्या क्या देखने को मिलेगा। हे प्रभु, ऐसा देखने से पहले है ना मुझे मेरी आंखों को और थोड़ी तेज रोशनी क्यों नहीं कर दी, क्योंकि यहां तो नाम बदल रहे हैं बड़े बड़े इंस्टीट्यूट भी अपना। तो सेंट्रल, आप देखो ताज्जुब करेंगे, इसकी बिल्डिंग पे क्या लिखा हुआ है, बिल्डिंग पे जाइए भाई, बिल्डिंग पे जो क्या लिखा है, सेंट्रल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट, लेकिन नाम यहां बदला गया है, बोर्ड अभी नहीं बदला गया है। नाम यहां बदला गया है लेकिन बोर्ड अभी नहीं बदला गया है। तो बड़ी खबर यहां से निकल के आ रही है, नाम यहां बदल दिया गया है, सेंट्रल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट अब बन गया है नेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट। लेकिन उससे भी बड़ी खबर यह है कि उसका बोर्ड अभी नहीं बदला गया है, आज भी सीआरआरआई का बोर्ड ही लगा हुआ है। तो बड़ी खबर यहां से निकल के आ रही है, बने रहिए हमारे साथ भाई, कैमरामैन मानस प्रताप सिंह जी के साथ। और ये सीआरआरआई का बोर्ड अभी भी चेंज नहीं हुआ है, अभी भी सेंट्रल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट, और ये बन गया नरी, लेकिन यहां पड़ा है करी, तो यहां पे थोड़ा प्रॉब्लम आ रही है। चलिए बेटा नेक्स्ट पे चलते हैं और सीधा ये बड़ा बड़ा खबर है बेटा, बड़ा इंस्टीट्यूट है, नाम यहां बदला गया है। और ये राजस्थान मारो राजस्थान, भेड़ वालो राजस्थान, ऊंट वालो राजस्थान, गंवार वालो राजस्थान, वीरता वालो राजस्थान, भाई योद्धा वालो राजस्थान। और यह आ गई C S W R I, central sheep भेड़ है, आयो अन्ना भेड़ है, एंड है, बीच में एंड लगने का वोल है, research institute, central sheep and है वोल है रिसर्च है इंस्टीट्यूट। और यह है Avikanagar Malpura Tonk, central sheep and wool research institute 1962 का एस्टेब्लिशमेंट, केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान अविका नगर मालपुरा टोंक, इसका जरूर याद करना एस्टेब्लिशमेंट राजस्थान के कंपटीशंस में आ सकता है एग्रीकल्चर वाले में। और यह है मालपुरा टोंक में। भाई नाम नहीं बदल रहे राजस्थान वाले, बड़े मस्त है, नाम नहीं बदल रहे, हम इतनी आसानी से अपना नाम ना बदले, बदल गए होंगे, सीआरआरआई हो गया होगा, एनआरआरआई, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन हम तो अपनी जगह है भाई। तो यह है आपका central sheep and wool research institute Avikanagar Malpura Tonk, 1962, 62। फिर से बड़ी खबर आपके सामने है, फिर से एक नाम यहां बदला गया है, आपका C S W C R T I अब बन चुका है आई I S W C. तो नेक्स्ट इंस्टीट्यूट भी अपना नाम बदल के नए रूप में, नए स्वरूप में और नए फ्लेवर में आपके साथ है, I I S W से कभी हुआ करता था C R W C R T I, कभी हुआ करता था C, sorry C S W C R T I, इसका पुराना नाम था C S W C R T I, C S W पुराना नाम है, C R T I, central soil and water conservation research and training institute, old name क्या नाम था पुराना? सेंट्रल सॉइल मृदा एंड वाटर एंड नहीं वाटर के बाद एंड नहीं है, water conservation research and training institute, ये कभी इस नाम से हुआ करता था। बड़ी खबर यहां से निकल के आ रही है, C S W R C R T I अब बन चुका है I I S W C, Indian Institute of Soil and Water Conservation, soil and water conservation, soil and water, जगह नहीं बदली है, केवल नाम यहां बदला गया है और ये बन गया है भारतीय मृदा एवं जल संरक्षण। शॉर्ट कर लिया ना, नहीं पीछे वाला नहीं लिखना, ओल्ड नेम नहीं लिखना, लेकिन किसी बच्चे को याद हो तो उसके लिए ये थोड़ी अच्छी जानकारी हो सकती है कि हाँ वो वाला इंस्टीट्यूट भी अपना नाम बदल चुका है। भाई दुनिया में सब नाम बदल रहे हैं, मैं ही नहीं बदल रहा हूं, बाकी सब बदल रहे हैं, मैं नहीं बदल रहा हूं, मतलब सबके लिए कह रहा हूं मैं। तो ये Indian Institute of Soil Science, Soil and Water Conservation, और ये है देहरादून यूके, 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 भारतीय मृदा एवं जल संरक्षण संस्थान देहरादून यूके। आजार नान्या थारो नाम बदला दो, बदल गया ना, C S W C R T I अब बन गया है आई I S W C. ठीक है भाई, इंडियन भैया ये क्वेश्चन आंसर वाला क्लास नहीं है, आपका कोई भी क्वेश्चन हो व्हाट्सएप नंबर यहां शो है। पर्सनल क्लास भाई, पर्सनल आपकी बात के लिए क्लास नहीं बेटा, ये nine double zero one double zero one three one four आप ही के लिए, कोई भी बात करनी है, क्वेश्चन पूछना है, whatever you want to know, या फिर एक कार्यक्रम चलता है एग्जैक्ट एट ओ क्लॉक, हिंदुस्तान का सबसे बड़ा प्रोग्राम चलता है एट ओ क्लॉक लाइव क्विज, एक बार आना दोस्त, पता लगेगा क्या होती है classes. Next, Indian Institute of Soil and Water Conservation Dehradun Uttarakhand, भारतीय मृदा एवं जल संरक्षण संस्थान। भाई ये ही यहां बदल गया ना, इन्होंने अपना बोर्ड बदल दिया है, इन्होंने तो अपना बोर्ड बदल दिया भाई, राइट है, इन्होंने बदल दिया भाई, जागरूक आदमी है यूके के। चलो भाई अभी चलते हैं सुबह की क्लास में, अभी डेली आ रहा है C S S R I I, ये है Central Soil Salinity Research Institute. अभी मॉर्निंग की क्लास में यही चल रहा है, सुबह की जो क्लास होती है सेवन ओ क्लॉक, वहां पर ये डेली आ रहा है Central Soil Salinity Research Institute Karnal Haryana, Karnal Haryana. तो यह है Central soil salinity research institute Karnal Haryana, केंद्रीय मृदा लवणीयता अनुसंधान संस्थान करनाल है हरियाणा, यही है जो बनाता है लवणीय क्षारीय, लवणीय क्षारीय मृदा, इनका वर्गीकरण करता है, सारा कुछ इधर से ही चलता है भाई। तो C S S R I central soil salinity research institute Karnal है हरियाणा, 1969। सेंट्रल है सॉइल है सैलिनिटी रिसर्च इंस्टीट्यूट करनाल है हरियाणा, केंद्रीय मृदा लवणीयता अनुसंधान संस्थान करनाल हरियाणा। यहां पर होता है लवणीय मृदाओं पर रिसर्च। पता आपको हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा लवणीय क्षारीय मृदा है, साल्ट अफेक्टेड सॉइल कहां है? टेल मी, बताए मुझे, किसी को पता हो तो। अच्छा रिसर्च हो रहा है यहां सैलिनिटी पर। भाई अंकित जी का फेवरेट सब्जेक्ट है, खुद का सब्जेक्ट भी है, खुद का फेवरेट टॉपिक भी है, तो ये तो अभी विजिट करके आए ना, इधर जाते रहते ना। तो C S S R I central soil salinity research institute Karnal है हरियाणा। तंबाए कोड़े तंबा कोड़े राजमोंदरे तंबाए कोड़े अम्बा कोड़े तंबाकूड़ी आ गई है, राजमुंद्री आंध्र प्रदेश। इसको तो याद ही कैसे करते बच्चे, तंबाए कोड़े तंबा कोड़े राजमोंदरे तंबाए कोड़े। गुजरात, आंसर आ गया गुजरात। हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा साल्ट अफेक्टेड सॉइल है गुजरात, सबसे ज्यादा गुजरात में लवण प्रभावित मृदा है। उसके बाद नंबर दो पे चल रहा है यूपी, पहले नंबर एक पे यूपी था, लेकिन गुजरात ने बड़ा हिम्मत करके उसको धकेल दिया दो पे। तो यह है तंबाकू, सेंट्रल तंबाकू रिसर्च इंस्टीट्यूट है। बावले तंबाकू बोलेगी टोबैको बोलेगी, इंग्लिश में भी तंबाकू, सेंट्रल तंबाकू रिसर्च इंस्टीट्यूट। ना बेटा ना, ये तंबाकू ना है, ये है टोबैको इंग्लिश में, हिंदी में क्या है तंबाकू। तो ये है central tobacco research institute Rajahmundry Andhra Pradesh, Andhra Pradesh, Andhra Pradesh. याद कैसे करते हैं? तंबाया कोड़े तंबा कोड़े राजमुंदरी तंबाया कोड़े तंबाया कोड़े तंबाया कोड़े राजमुंदरी तंबाया कोड़े तंबाकोड़ी। बढ़िया है ना, क्या इंस्टीट्यूट है भाई। एक किसी आदमी का ड्रीम हो सकता है इधर कभी मैं है ना साइंटिस्ट बनूंगा। इनको देख के मुझे पता है कईयों की जिंदगी बदलेगी। इस क्लास को देख के देखना, कईयों को लगेगा यार मैं कहां जी रहा था, कहां कचरे पट्टे की जिंदगी जी रहा था, यहां तो इतने बड़े बड़े इंस्टीट्यूट आ रहे हैं और इतने बड़ी बड़ी पोस्टें होती है इनके अंदर, क्या लाइफ है इनके अंदर, है ना, जिंदगी होती है ना भाई। मेरा बहुत बड़ा मतलब एक ड्रीम था मेरा कभी किसी जिंदगी में कि कभी मैं ना, पर वो चेंज होते चले गए, वक्त के साथ बदलते चले गए और बस इधर लाके खड़ा कर दिया।
तो भैया एक अभी थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा था CPCRI, central plantation crop research institute, वो कासरगोड केरल में था भाई। टोबैको बोर्ड राजमुंद्री, यहां बीएससी लेवल की पोस्ट निकलती रहती है। ये भी अच्छा क्वेश्चन, अच्छा एक जानकारी अपडेट है। तो अब हो गया तंबाकूड़ी, तांबे घोड़े तांबे घोड़े राजमंदरे तांबे घोड़े। अब सीधा ले चलता हूं आपको फिर से, अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा था CPCRI, central plantation crop research institute, और वो था आपका केसरगोड केरल। उसी समय मैंने कहा था एक और आएगा ऐसा ही, CTCRI, central tuber crop, tuber crop, tuber crop research institute, research institute, और यह है तिरुवनंतपुरम या त्रिवेंद्रम। ये तिरुवनंतपुरम में, और उसमें अगर यहां पी लगा दोगे तो सीधा केसरगोड केरल में पहुंच जाओगे। टी लगा दोगे, पी लगाते प्लांटेशन का हो जाएगा जो हम ऑलरेडी नोट कर चुके हैं, और टी लगाओगे तो ट्यूबर क्रॉप्स का हो जाएगा, और ट्यूबर क्रॉप वाला का है त्रिवेंद्रम या तिरुवनंतपुरम। लो भाई ये रहा केरला, केंद्रीय कंदीय फसल अनुसंधान संस्थान, central tuber crop research institute, Trivandrum कह दो। इसके दो नाम है, इसी का नाम त्रिवेंद्रम है, इसी का नाम है तिरुवनंतपुरम। त्रिवेंद्रम तिरुवनंतपुरम एक ही तो है, तिरुवनंतपुरम और त्रिवेंद्रम दोनों एक ही तो है दोस्त। तो central tuber crop research institute Trivandrum Kerala, Thiruvananthapuram Kerala, और यहां पे पी लगा दूं तो सीधा केसरगोड केरला। अब देखो ये सीपीसीआरआई और सिटीसीआरआई, इनके आगे वाले नाम मतलब इनके इंस्टीट्यूट की जगह पे कंफ्यूज हो सकते हैं, तो कंफ्यूज खत्म कर देता हूं ना भाई। इसमें क्या आ रहा है, सिटी यानी कि ट्यूबर वाला है, तो इधर भी आएगा T, Thiruvananthapuram, I I O T T T T, T for tuber, T for Thiruvananthapuram. अब बच गया सिप्पी, तो वो केसरगोड पहुंच जाएगा। भाई मेरे भी कंफ्यूज था पहले, एक्चुअली कई बार मैंने ना सिप्पी सीआरआई को मुझे लगा तिरुवनंतपुरम में होगा, फिर मुझे लगा सिटी सीआरआई ना वो सिटी सीआरआई वो उधर होगा, केसरगोड में होगा। भाई खत्म करना कंफ्यूजन, इधर भी टी है इधर भी टी है, इसका मतलब वो वाला नाम जिधर दोनों तरफ टी टी आ जावे तो ट्यूबर क्रॉप में टी आएगा उधर तिरुवनंतपुरम या त्रिवेंद्रम, कंफ्यूज खत्म। और पी आया तो केसरगोड केरल इंस्टीट्यूट आप देख ही रहे हैं, ICAR का इंस्टीट्यूट है, कितना सुपर है। वह आ गया नया, आ गया नया आरसीईआर। हालांकि कई बच्चे होंगे जो पहली बार ही नाम सुन रहे होंगे। ये ICAR का आरसीआर है, regional complex for eastern region. ये पूरे हिंदुस्तान का नहीं है, पूर्वी क्षेत्र का, पूर्वी क्षेत्र के लिए। और ये है पटना बिहार, हार बांके बिहारी जी वाला बिहार।
यह है आर सी ई आर और रसेरा है, ICAR लगता है इसके आगे ही, ICAR research complex for eastern region, ये पटना बिहार, पटना बिहार। JAIPUR से निकलने वाली गाड़ी नंबर तेरह ग्यारह तिरुवनंतपुरम केरला के लिए जाती है भाई, प्रस्थान करेगी। जी जी साथ चलेंगे। तो ICAR research complex, ICAR research complex for eastern region, Patna Bihar, ये केवल ईस्टर्न के लिए, ईस्टर्न रीजन के लिए। कब कभी आपको लगे ना कि नहीं यार एक इंस्टीट्यूट मुझे याद नहीं करना, इसको छोड़ सकते हैं आप, इसको छोड़ सकते हैं। हालांकि एग्जाम में आ गया तो मुझे मत कहना, लेकिन फिर भी भाई एक सर एक छुड़वा दो, एक छुड़वा दो जो आपको लग रहा है कि सबसे कम इंपॉर्टेंट है, तो मैं इसी की ओर पॉइंट करूंगा ना भाई, ठीक है। चलो हो गया। एक और है नॉर्थ ईस्टर्न का है, उसको नेह के नाम से जानते हैं, नेह, नेह। तो next one ICAR research complex for north eastern hill, north eastern hill मतलब ICAR रिसर्च, इसको बोलते हैं, ICAR, ICAR आरसी नेह, ऐसे ऐसे बोलते हैं इसको शॉर्ट में, ICAR आरसी नेह, ICAR research complex for north eastern hill NEH. और ये है बारापानी, बारापानी, बारापानी। अब कोई कहे गुरुजी दो छुड़वा दो ना, इसको भी छोड़ सकते हो आप, है ना। ICAR research complex for north eastern hill हो गया। स्किप क्यों करते हो? चलो स्किप नहीं करना भाई, एग्जाम में आ सकता है, ठीक है। <laughs> मैं तो ऐसे ही बच्चों को मैंने कहा दो की रात दे देते हैं, चलो भाई, भाई कोई सा भी आ सकता है, मैं तो ऐसे ही मजाक कर रहा था, है ना, मैं तो ऐसे ही, मैं तो है ना, मैं उस समय होश हवास में नहीं था भाई, ऐसे ही मैं तो ऐसे ही मजाक में कह दिया। सारे याद करने, ICAR research complex for north eastern hill NEH है, और ये है बारा पानी, काला पानी ना है भाई, बारा पानी। चलिए दोस्त सीधा ले चलता हूं आपको C C A R I C, ये और ये तो दिखाया नहीं मैंने, ये दिखाया नहीं आपको, आर सी नेह तो दिखाया ही ना है। ICAR research complex for north eastern hill, ये बारह पानी में, ट्वेल्व वाचरनार है, बारह पानी, ईस्टर्न वाले नाराज हो जाएंगे।
हाँ पागल होता है ना एग्जामिनर, तो कुछ भी दे दे वो, सही बात। सी सी ए आर आई, वैसे भी छोड़ने की आदत पड़नी भी नहीं चाहिए, मेरे कंसेप्ट में भी नहीं आती, मैं कभी कुछ नहीं छोड़ता हूं, कभी भी चाहे पढ़ाऊं चाहे पढ़ूं, छोड़ता कुछ भी नहीं हूं। ऐसे ना कुछ तो लोग टॉपिक के टॉपिक की क्विक क्विक वो कर देते हैं, है ना, हाँ स्किप कर देते हैं, लेकिन यहां छोड़ने वाला आदत ना है। ठीक है भाई, चलिए बेटा नेक्स्ट है, next one, next one, C C A R Y, C C C C A R I, Central Coastal Agriculture Research Institute, Ela Goa, Ela Goa. भाई गोवा ऐसे इंस्टीट्यूट में नौकरी लग जाए तो गोवा जाने की जरूरत ही ना, उधर ही भाई सेटल हो जाए ना परमानेंट ही। तो सेंट्रल कोस्टल, तट वाला, तट समुद्र के तट वाला एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट एल्ला गोवा, एल्ला गोवा, C C A R I, Ella Goa, Ella Goa, C C R. भाई मजा आ जाए ना, जिंदगी बन जाए। Central coastal agriculture research institute, उधर ही गोवा में आराम से है ना एंजॉय कर रहे हैं एवरी टाइम। लोग तो सपना होता है कि मैं जाऊं और इधर किसी की नौकरी लग जाए तो वो तो भाई उधर ही रहेगा ना, तो उसका तो लाइफ सेट है ना भाई। कितना अच्छा मौसम है, कितने अच्छा ना समुद्र है, कितने अच्छे वहां के लोग हैं, साफ सफाई है, अच्छा है। तो C C R I, Central Coastal Agriculture Research Institute, Ella Goa, Ella Goa, Ella Goa. हो गया भाई। बारह पानी कहाँ है? एक्चुअली मैंने कोशिश की ढूंढने की, मुझे मिला नहीं, आप सर्च मार ली बेटा, है ना, कोशिश की थी मैंने ढूंढने की, लेकिन मुझे इजी गोइंग मिला नहीं। तो काला पानी मिल रहा था, बारह पानी नहीं मिल रहा, फिर मैंने काला पानी लिया नहीं, मैंने कहा ठीक नहीं रहेगा, बारह पानी मिलेगा तो लेंगे कभी, ठीक है भाई। चलो बेटा नेक्स्ट पे चलते हैं, और ये है सीसी, हो गया ना सीसी दो, वो आ गई है I A S R I, I A S R I, I A S R I, I S R, Indian agriculture, very most Indian agriculture statistical, statistical research institute, New Delhi, Indian agriculture statistical research institute, New Delhi. भारतीय स्टैटिस्टिकल नाम सुना कभी? चलो स्पेलिंग दिखा देता हूं, स्टैटिस्टिक्स की स्पेलिंग ना अपने आप में बड़ा चैलेंज होती है। हमारे तो सब्जेक्ट चलते थे पहले ही, हमारे तो भाई एमएससी में चला, बीएससी में भी चला स्टैटिस्टिक्स, है ना, तो स्टैटिस्टिक्स की स्टैटिस्टिक्स की स्पेलिंग आती है ना मेरे को, बाकी जनरली इसकी दिक्कत आती है। तो यहाँ स्टैटिस्टिकल है, लेकिन स्टैटिस्टिक्स नहीं है, स्टैटिस्टिकल है। तो Indian agriculture statistical research institute, सारे डाटा कलेक्शन करना, बनाना न्यू दिल्ली में। कृषि सांख्यिकी अनुसंधान संस्थान न्यू दिल्ली 1930, 1930 लिख बैठे ना भाई जी, उरे बैठे हैं, ध्यान रखने के लिए। इंडियन एग्रीकल्चर स्टैटिस्टिकल या स्टैटिस्टिक्स रिसर्च इंस्टीट्यूट, भारतीय कृषि सांख्यिकी अनुसंधान संस्थान। हाँ, Indian agriculture statistical research institute, भाई जी बैठे ना उरे बैठे, ध्यान रखे पूरा। भारतीय कृषि सांख्यिकी, सांख्यिकी तो जानते होंगे ना भाई, जिसमें मीन आता है, माध्यर, माध्यिकार, ये आरबीडी ऐसी आती है उसके अंदर, है ना। एक अलग ही मैथमेटिक्स होती हो, दुनिया की अलग ही मैथमेटिक्स है। अब भी चलती है ना बीएससी में, बिल्कुल चलती है बेटा, थैंक यू। सुन ला घासी, सुन ला घासी, आईजीएफआरआई झांसी, परीक्षा में आसी। सुन ला घासी, इसको ऐसे याद करते बच्चे, सुन ला घासी, आईजीएफआरआई झांसी, परीक्षा में आसी आसी आसी। Indian grassland and fodder research institute. हाँ पूसा, वो स्टैटिस्टिक्स वाला जो है ना पूसा इंस्टीट्यूट में ही है, अंदर ही है, आई आर आई सारे सारे हो रहा है कुछ। सुन ला घासी, आईजीएफआरआई झांसी, परीक्षा में आसी। आईजीएफआरआई को ऐसे याद करते हैं बच्चे, सुन ला घासी, आईजीएफआरआई झांसी, परीक्षा में आसी। ओ भाई मानस प्रताप सिंह जी हम्म, परेशान हो गया क्या? एक बार मैं रिस्टार्ट कर रहा हूं, तब तक आप नोट करते रहे। Indian grassland and fodder research institute, और यह है आपका भाई इंडियन ग्रास, इसको कर सही, कुछ दिख नहीं रहा। Indian grassland and fodder research institute. Hmm, चार नंबर मिल जासी। एक बार ये तो बंद करके दोबारा चालू कर ले इसको। हम्म, अरे बेटा काफी देर हो गई, दोबारा चालू कर ले एक बार, रुक दो मिनट। सारे नोट कर लिए, बधाई हो भाई। Indian grassland and fodder research institute, Jhansi, UP, Uttar Pradesh, RLB CAU, Rani Lakshmibai है ना, सेंट्रल एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी भी इधर ही है, सही बात है।
यहां पर भी साइंटिस्ट ही पढ़ाते हैं। तो ये आपकी फिर से आपकी आईजीएफआरआई आपके बीच में है, और ये आ गई है आईजीएफआरआई। भाई ये क्वेश्चन और है बहुत अच्छे वाला, Rani Lakshmibai central agricultural university, केंद्रीय विश्वविद्यालय, वो भी झांसी में, झांसी में। एक और लिख लेना बेटा, Rani Lakshmibai central agricultural university, केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय, ये भी है झांसी में, झांसी में। हाँ यही हो गया ना, Rani Lakshmibai central agriculture university Jhansi, ये केंद्रीय विश्वविद्यालय हो गया। चलिए भाई, भाई क्वेश्चन के लिए ना ये नंबर दे रखे हैं, पर्सनल क्वेश्चन के बारे में ना यहां बेटा आप कैसी बात कर रहे हो, ये बाकी जो बच्चे बैठ रहे हैं वो आपके क्वेश्चन के लिए नहीं आए, इसलिए कोई भी क्वेश्चन हो तो नंबर दे रखा है, या फिर शाम की क्लास में अभी थोड़ी देर बाद में होने वाली है, 20 मिनट बाद में, उसमें आ जाना बेटा, ठीक है दोस्त। तो आईजीएफआरआई झांसी, परीक्षा में तो आसी। अगला है I I A B, I I A B, Indian Institute of Agricultural Biotechnology, biotechnology I I A B, ये है Ranchi Jharkhand, Indian Institute of Agricultural Biotechnology Ranchi Jharkhand, Indian Institute of Agricultural Biotechnology Ranchi Jharkhand, भारतीय कृषि जैव प्रौद्योगिकी संस्थान रांची झारखंड। आपके बीच में है, थोड़ा सा पुराना सा बिल्डिंग है लेकिन ठीक है, अच्छा है। Indian Institute of Agriculture Biotechnology एक दूसरा बन गया, ये ये न्यू इंस्टीट्यूट बना है, वो भी है, ये भी है, दो इंस्टीट्यूट हो गए बायोटेक्नोलॉजी के रिसेंट। अभी तो इसका काम भी पूरा नहीं हुआ, अभी तो टेम्परेरी बिल्डिंग में ही है, अभी बिल्डिंग भी नहीं बनी है, टेम्परेरी किराए पे चला रहे हैं अभी, अभी बिल्कुल फ्रेश इंस्टीट्यूट है Indian Institute of Agriculture Biotechnology, और it is situated at Ranchi Jharkhand. Latest update, present DG यहीं से पीएचडी है। भाई डीजी साहब का तो क्या कहना, भगवान कभी ना, मतलब सपना होता है ना, डीजी बहुत बड़ी बात होती है, ठीक है भाई। तो Indian Institute of Agriculture Biotechnology Ranchi Jharkhand. अभी देखना ऑफलाइन वाले बच्चों को जोश आने वाला है, हो गया पूरा। Indian Institute of Agriculture Biotechnology जैव प्रौद्योगिकी वाला, भारतीय कृषि जैव प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान रांची झारखंड।
अच्छा न्यू दिल्ली वाले से। और यह है I I H R Hesaraghatta Bangalore. अभी जोश आ जाएगा देखना सारे में। I I H R Hesaraghatta Bangalore, I I H R Hesaraghatta Bangalore. अभी जोर जोर से कर रहे हैं ना घर पे बैठे बैठे। I I H R Hesaraghatta Bangalore, Indian Institute of Horticulture Research, Hesaraghatta Bangalore, Karnataka, Karnataka, Karnataka. Indian Institute of Agricultural, Indian Institute of Agri horti horti Horticulture Research, Hesaraghatta Bangalore, Karnataka. I I H R Hesaraghatta Bangalore. यहां से हाँ यह एक नदी बहती है पास में जिसका नाम है अर्कावती। अर्कावती जो उसका नाम है आई I H R. अच्छा सच्ची में? हाँ भाई देखो किसी को पहचानना हो ना भाई राजधानी पढ़ा कि नहीं पढ़ा, तो उसको बोल दो आई I H R. अगर वो बोल गया हेसरगट्टा बेंगलोर, इसका मतलब राजधानी पढ़ा हुआ है। वो नहीं बोल पाया तो झूठ बोल रहा है कि मैं पढ़ा हूं। ठीक है, ये अर्कावती नदी है, उधर एक अर्कावती नदी है, इसलिए ज्यादातर वेराइटी को ना उसी के नाम से निकाल देते हैं, अर्का कंचन, अर्का हंस, ऐसे ना वेराइटी निकाल देते हैं। तो आई I H R से निकलने वाली ज्यादातर वेराइटी को आपको अर्का लगा मिलेगा, अर्का, अर्का। I I H R Hesaraghatta Bangalore. चलिए बेटा उसके बाद हो गया, अरे भाई दिखाया ना, Indian Institute of Horticulture Research Hesaraghatta Bangalore. Indian Institute of Horticulture Research Hesaraghatta Bangalore, भारतीय उद्यानिकी। भाई दो हो गए ना, एक एरिड हॉर्टिकल्चर वो आपका बीकानेर में हो गया, प्योर हॉर्टिकल्चर वो बिना एरिड के हॉर्टिकल्चर ही वो आपका हो गया है हेसरगट्टा बेंगलोर, हेसरगट्टा बेंगलोर। फिर से आपको ले चलता हूं सीधा पल्सेज के पास, पल्सेज दलहन कानपुर यूपी, दलहन कानपुर यूपी, दलहन कानपुर यूपी, दलहन Kanpur UP. Indian Institute of Pulses Research या पल्स रिसर्च, भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कानपुर यूपी। जन्नत है। आई I H R तो बहुत बड़ा इंस्टीट्यूट है भाई, आई I H R तो अपने आप में तूफान है, बहुत बड़ा तूफान है हिंदुस्तान का, जहां पे रियल में वर्क करते लोग। तो ये है Indian Institute of Pulse Research. आज से आपके महाराजा होंगे महेंद्र दलहनी, महेंद्र दलहनी। तो ये माहिष्मती से भी बड़ा साम्राज्य है। कौन सा वाला?
Indian Institute of Pulses Research Kanpur UP, दलहन कानपुर यूपी, भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान। दिख रहा है ना कितना बढ़िया बिल्डिंग है, माहिष्मती जैसी बिल्डिंग है। तो आज से आपके इसके ना, इस, आज से आपके महाराजा होंगे महेंद्र दलहनी। <coughs> दलहनी। तो ये है माहिष्मती से बड़ा साम्राज्य, इसका नाम है Indian Institute of Pulses Research और यह है कानपुर यूपी। <coughs> महेंद्र दलहनी आपके महाराजा, महेंद्र बाहुबली की जगह महेंद्र दलहनी। चंद्रशेखर आजाद यूनिवर्सिटी, हाँ वो भी इधर ही कानपुर में है, वो भी बड़ी यूनिवर्सिटी है, अच्छा यूनिवर्सिटी, बड़ा नाम है। चंद्रशेखर आजाद यूनिवर्सिटी भी अपने आप में बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी, टॉप। चलिए बेटा सीधा ले चलता हूं हमारे सब्जेक्ट वालों के, मतलब हमारे सब्जेक्ट के इंस्टीट्यूट पे, सॉइल साइंस, और ये है I I S S Bhopal, Bhopal, Bhopal Madhya Pradesh. पत्थर बोलते हैं इसको, पत्थर कॉलेज। यह है Indian Institute of Soil Science, भारतीय मृदा विज्ञान संस्थान। यह है भोपाल मध्य प्रदेश, भारतीय मृदा विज्ञान संस्थान भोपाल मध्य प्रदेश। विजिटेड है, बधाई हो। भारतीय मृदा विज्ञान संस्थान, Indian Institute of Soil Science. मेरी कॉलेज ना भाई, मेरे सब्जेक्ट, मेरे सब्जेक्ट वाला ना इंस्टीट्यूट है भाई। हमारा जो पीजी पीएचडी हो सॉइल साइंस में, तो सॉइल साइंस का इंस्टीट्यूट हुआ ना, हमारा ही हो गया ना भाई, सब हमारे ही है। हिंदुस्तान वसुधैव कुटुंबकम। यहाँ तो लोग शादी में जीवने के लिए ना पूरा कुटुंब बना लेते पूरी दुनिया को, तो हम तो भाई सब्जेक्ट वाले हैं। तो हो गया। चलो भाई एक ये देखो आपने किससे मिले, आई I S S. चलिए अभी चलते हैं सीधा आई I S R Indian. ये तीन इंस्टीट्यूट है एक ही नाम के, तीन इंस्टीट्यूट है एक ही नाम के। ये सब गवर्नमेंट है प्रभु, सारे के सारे गवर्नमेंट है। हिंदुस्तान की नाक है, हिंदुस्तान की शान है, प्राइवेट थोड़ी बता रहे हैं आपको। मिनी मृदा परीक्षण किट आई I S ने डेवलप किया था। एक क्वेश्चन और लिखना बेटा, मिनी मृदा परीक्षण किट है, मिनी मतलब छोटा सा किट है जिससे मिट्टी को टेस्ट कर सकते हो, वो आई I S S का ही डेवलप किया हुआ है। मिनी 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 छोटा मृदा परीक्षण किट है, सॉइल टेस्टिंग किट है, mini soil testing kit was developed by IISS.
अब आई आई, हाँ भाई आई I S R आ गया है, तो आई I S R तीन इंस्टीट्यूट है बेटा, सेम टू सेम ही नाम है इनका, ब्रीफ नाम सेम है। Indian Institute of Sugar Cane Research, Indian Institute of Soybean Research, Indian Institute of छोड़ Indian Institute of Soybean Research, ठीक है। ये क्या आ गया भाई, कमांडर प्रताप सिंह आ गया क्या? Indian Institute of Commander Pratap Singh, IISR, Indian Institute of Spices Research, Sugar Cane Research, Soybean Research, तीन। कोयम्बटूर ना है, हाँ हाँ कोयम्बटूर इनमें से कोई सा ही नहीं है। तो ये लो, Indian Institute of Spice Research, बोले तो मसाला, मसाला, भारतीय मसाला अनुसंधान संस्थान, यह है Calicut Kerala. Indian Institute of Spice Research, exact लिखो तो इसका जगह का नाम है कोझिकोड, कोझिकोड है कालीकट है केरल। भारतीय मसाला अनुसंधान संस्थान कोझिकोड है, हाँ कोझिकोड है कालीकट है केरल। सोयाबीन का भी है, शुगर केन का भी है, स्पाइसेस का भी, तीनों का ही है। लेकिन ये पहला आईआईएसआर आया है, Indian Institute of Spices Research, masala, Calicut Kerala, right है। अभी और आएंगे भाई, शुगर केन का आएगा, वो लखनऊ में, लेकिन कोयम्बटूर में नहीं है। कोयम्बटूर में तो एसबीआई है, वो अलग है। हाँ, बीजीए मसाला तबीजी अजमेर, वो भी आने वाला थोड़ी देर में, वो एनआरसी में आएगा। आई आई वी आर, सब्जी वाराणसी यूपी, सब्जी Varanasi UP, Indian Institute of Vegetable Research, Varanasi UP. Hmm, Calicut, अपने ऐसे ऐसे ना कलर के आगे भी लगाते हम लोग, काली कट, तो काली कट में ही तो था ये आई I S R. धोलो धप, पीलो पट, ऐसे लगाते हैं हमारे ना, कलर के आगे ऐसे लगा देते लोग भाई, धोलो धप, पीलो पट, कालो कट, है ना, सफेद चट, ऐसे लगा देते, लाल चट, तो वैसे काले कट, राइट है, ऐसे लगाते हैं। तो इंडियन हाँ Indian Institute of Vegetable Research, यह है भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान, Varanasi UP, Varanasi UP, Varanasi UP. Modi ji वाला वाराणसी है भाई, इधर से चुनाव लड़े थे मोदी जी ने। भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान, याद ही कैसे करते हैं, सब्जी वाराणसी यूपी, सब्जी वाराणसी यूपी, सब्जी वाराणसी यूपी।
सब्जी वाराणसी यूपी 1990, 1999 बोले तो 1999 में आया था ये। मन नार्म बता दो ये। हाँ जी, हाँ जी। नेक्स्ट है NAARM, N A A R M, N A A R M, National Academy of Agriculture Research Management, management, National Academy of Agriculture Research Management, management, ये है ये वाला। इसको क्या शॉर्ट कर दिया आप, मैनेजमेंट पूरा लिखना बेटा, रिसर्च को पूरा लिखना, शॉर्ट मत करना, वो सर ने एक्चुअली जगह के हिसाब से थोड़ा शॉर्ट कर दिया, ठीक है भाई। तो ये है National Academy of Agriculture Research Management, research management, research management, केंद्रीय कृषि अनुसंधान व प्रबंधन अकादमी, यह हैदराबाद तेलंगाना लिखा है ना, NAARM, National Academy of Agriculture Research Management, Research Management, आयो हैदराबाद तेलंगाना, हैदराबाद तेलंगाना। नार्म, नार्म शॉर्ट में क्या बोलते हैं इसको, नार्म बोलते हैं ना भाई, NAARM, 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 Hyderabad Telangana ऐसे कहते हैं, NAARM Hyderabad Telangana, NAARM, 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 Hyderabad Telangana, National Academy of Agriculture Research Management, NAARM Hyderabad Telangana, NAARM, NAARM. अगला आ गया निब्सम, निब्सम बोले तो NIBSM, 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 NIPSM, National Institute of Biotic Stress Management, Biotic Stress Management, Biotic Stress Management, राष्ट्रीय जैविक तनाव या स्ट्रेस प्रबंधन संस्थान, NI National Institute of Biotic, Biotic Stress, Stress Management, Management, ये रही National Institute of Biotic Stress Management, यह है बरोंडा, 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 बरोंडा कह दो, बरोंडा कह दो, रायपुर छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ के वासियों, छत्तीसगढ़ के वासियों। तो राष्ट्रीय जैविक स्ट्रेस प्रबंधन संस्थान है ना, बायोटिक स्ट्रेस। भाई दो स्ट्रेस होते हैं, तनाव दो प्रकार के होते हैं प्लांट्स को। एक बायोटिक होता है जो सूक्ष्म जीवों से या माइक्रोब से या एनिमल से, इनसे होता है, that will be biotic stress. एक होता है एबायोटिक स्ट्रेस, वो मे बी समटाइम न्यूट्रिएंट से, किसी की ज्यादा से, कमी से, या फिर है ना abiotic factor like environmental factor से, ऐसे। तो ये बायोटिक स्ट्रेस वाला है, National Academy of Agriculture Research Management Telangana जी। हो गया, अब तो आगे वाला आ गया, ठीक है।
विदई विदई हो गया। NIBSAM, national institute of biotic stress management है, बारोंडा, रायपुर, छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़। दिख गया भाई, अभी काम चल रहा है, कुछ लगे हुए हैं इधर, है ना, बड़ी फंटे लगा रखे। यह है नियासम, नियासम अटल नगर हो गया। अच्छा, छत्तीस रायपुर का नाम बदल गया, अटल नगर हो गया भाई, मैनू पता ना है इसका, लेटेस्ट अपडेट है। नियासम यह है एबायोटिक वाला, national institute of abiotic stress management, abiotic stress management. यह है मालेगांव खुर्द, बारामती, महाराष्ट्र, महाराष्ट्र। ये लो भाई, थोड़ा छोटा है, दिखेगा नहीं दिखेगा। National institute of abiotic stress management, वो पहले वाला बायोटिक का था, ये एबायोटिक का है। National institute of abiotic stress management, Malegaon Khurd, हाँ, बारामती, महाराष्ट्र। राष्ट्रीय अजीवीय या अजैविक स्ट्रेस प्रबंध, प्रबंधन संस्थान, मालेगांव खुर्द, बारामती, महाराष्ट्र, महाराष्ट्र, महाराष्ट्र। हो गया? कितने हो गए? Number, number of institutes, how many numbers? नहीं, नंबर नहीं डालेगा, एक दो तीन चार पांच किसी ने। National institute of abiotic stress management, it is where? Malegaon Khurd, Baramati, Maharashtra. किसी के 40, किसी के 45, ऐसे कैसे हो सकता है? 45। चलिए बेटा, नेक्स्ट क्लास का टाइम हो चुका है, तो 5 मिनट कल लेंगे इसके आगे। पहले हेडिंग जरूर डाल ले, अगले की हेडिंग जरूर डाल ले ताकि दिक्कत ना आए। कल यहां से शुरू करेंगे। निया नप है, आई आई ओ निया नप है, नियान से कल शुरू करेंगे, तो अगली हेडिंग जरूर डाल लेना, नियान, एन आई ए एन पी। तो बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं सिर्फ 3 ही मिनट बाद में। तब तक के लिए सभी को नमस्कार, जय हिंद, जय राजधानी, सत श्री अकाल, सब्बा खैर, वाहे गुरु दी फतेह, खुदा हाफिज, अल्लाह हाफिज, राम राम सब।
एग्रीकल्चर में है शानदार करियर और एग्रीकल्चर मतलब Rajdhani Founda Pachkodia Jaipur Rajasthan. एग्रीकल्चर में राजस्थान ही नहीं नॉर्थ इंडिया का किंग कौन, फैसला आप करें। राजधानी फाउंडा ने इस साल दी है ICAR में हिंदुस्तान की कैटेगरी की आठवीं रैंक और सामान्य वर्ग की साठवीं रैंक। राजस्थान जेट 2020 में टॉप 10 में से 8 विद्यार्थी, टॉप 50 में 22 विद्यार्थी राजधानी फाउंडा PACHKODIA के। बिना जेट सीधे प्रवेश 2019 में राजस्थान की तिरसठ परसेंट सीटों पर राजधानी ने किया कब्जा। जहां 90 प्रतिशत बच्चे कर रहे हैं बारहवीं के बाद तैयारी में एक दो साल खराब, वहीं राजधानी ने मचा रहे धूम। बारहवीं के साथ ही जेट 2020 में 480 में से निशांत यादव ने प्राप्त किए 408 नंबर, यश शर्मा ने तीन सौ चौरानवे नंबर। इस वर्ष इंस्पायर अवार्ड के रूप में मिलने वाली है दो करोड़ साठ लाख रुपए की स्कॉलरशिप। कक्षा 12 के परिणाम में सत्तानवे प्रतिशत या अधिक एक विद्यार्थी, पिचानवे प्रतिशत या अधिक तीन विद्यार्थी, चौरानवे प्रतिशत या अधिक सात विद्यार्थी, तिरानवे प्रतिशत या अधिक ग्यारह विद्यार्थी, नब्बे प्रतिशत या अधिक चालीस विद्यार्थी, और वो भी ओवरऑल ऑप्शनल सब्जेक्ट में सौ प्रतिशत लाने वाले दो विद्यार्थी, निन्यानवे प्रतिशत या ज्यादा लाने वाले तीन विद्यार्थी, सत्तानवे प्रतिशत या अधिक लाने वाले उन्नीस विद्यार्थी, नब्बे प्रतिशत या अधिक लाने वाले एक सौ तिरसठ विद्यार्थी।
दसवीं से बारहवीं साइंस व एग्रीकल्चर में अजय कुमार मीणा ने की उनचालीस परसेंट की रिकॉर्ड वृद्धि, रिंकू यादव ने की सैंतीस परसेंट की वृद्धि, नरेश पाटीदार ने छत्तीस परसेंट की वृद्धि।
प्रकृति की गोद में दस बीघा में फैला विशाल कैंपस, आधुनिक सुख सुविधा से युक्त separate girls and boys hostels. Rajdhani education group Pachkodia YouTube channel व मोबाइल ऐप पर रोजाना ऑनलाइन क्लासेस भी। ICAR, JET, BHU, agriculture supervisor, eleven twelfth class के ऑनलाइन कोर्सेज भी उपलब्ध। ग्यारहवीं बारहवीं के साथ और इसके बाद भी ICAR, JET, BHU की क्लासेज उपलब्ध।
Rajdhani educational group Pachkode Jaipur में शामिल है Rajdhani science Dhara for preparation of NEET JEE, Rajdhani Founda for preparation of ICAR JET BHU, Rajdhani public senior secondary school for all academic classes, Rajdhani girls and boys hostel with modern facilities और रेजिडेंशियल ब्लॉक। साथ ही विजिट करें W W W dot Rajdhani group dot in. Helpline number nine three one four one three zero one three zero, call nine double zero one double zero one three one four.